Hello and welcome to our channel Education Adda. आप सभी बच्चों का Education Adda प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। तो चलिए देख लो, यहाँ पर एक नई चीज की शुरुआत यहाँ पर हो रही है। देखो देखो भाई, नई चीज की शुरुआत क्या है, देखो यहाँ पे क्या है। जैसा कि हमने बताया था कि अब हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन करेंगे। पीवाईक्यू सेशन हम कर ही रहे हैं ना, पीवाईक्यू भी जो नहीं हुआ है वो हो जाएगा, बिल्कुल घबराना नहीं है। लेकिन आज का जो ये सेशन होने वाला है ये है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, यानी कि अगर ये आप लोग कर लोगे तो क्वेश्चंस बच्चा इसके अलावा कुछ आ ही नहीं सकता। यानी कि अगर ये सारे क्वेश्चंस हम करा देंगे तो आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यानी कि आज हम लोग दो चैप्टर लेकर के आए हैं, एक है डिफरेंट लाइफ स्टाइल और दूसरा है रिप्रोडक्शन इन प्लांट। अगर ये दोनों चैप्टर्स के आज जो हम लोग ये सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कर लेंगे, तो भैया वो पूरा दोनों चैप्टर एक तरह से आपका रिवाइज भी हो जाएगा। कहीं से भी इस चैप्टर से अगर क्वेश्चन आएगा ना, आप लोग ऐसा नहीं कि आप लोगों से बनेगा नहीं, बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है वो क्वेश्चन के आंसर आप लोग कर सकते हो। वालेकुम सलाम फिरदौस, शहजाद, बिहार इंफॉर्मेशन, मोरिश, सबनम आरा, मोहम्मद अयान, मारूफ, सुहैल, <clears throat> सुहैल, नवेद अख्तर, मिशकात। सर class 9 का कब होगा? class 9 का मोस्ट एक्सपेक्टेड कल, अ, से स्टार्ट होगा इंशाल्लाह, ठीक है। क्योंकि अभी देखो, अभी क्लास 6 का 12 मार्च को पेपर है और आपका 19 मार्च को पेपर है, तो घबराना नहीं है, ठीक है। हाँ, क्लास 6 का ये तो जो भी बच्चे aligarh muslim university में, jamia मिलिया इस्लामिया university में होने वाले entrance exam का preparation कर रहे हैं, तो ये जो सेशन है most expected questions, most expected question series जो हम लेकर के आए, इसका डे 1 है। इसको अगर आप लोग करोगे तो ज्यादा से ज्यादा आपका क्वेश्चन इसी से आने वाला है, ये हम गारंटी के साथ आपको बताते हैं भाई, ठीक है। चलो भाई देखो, डे 1 है, आज शुरुआत करते हैं भाई। तो आज हम दो चैप्टर करेंगे, एक तो हमारा, अ, जो है, अ, डिफरेंट लाइफ स्टाइल और रिप्रोडक्शन इन प्लांट। देखो भैया, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन लेकर के आए हैं कि आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है कि which of the following animal give birth to their young one, यानी कि इनमें से कौन सा एनिमल है जो अपने बच्चों, बच्चे जन्म देता है, अंडा नहीं देता बल्कि बच्चा जन्म देता है। ऑप्शन है वेल, है ना। पी में है वेल, क्यू में है कंगारू, आर में है प्लेटिपस और एस में है किंगफिशर। ये तो आपका क्वेश्चन सी है। ऑप्शन यहां है, ऑप्शन ए में है पी एंड क्यू यानी वेल और कंगारू दोनों होगा, क्यू एंड आर यानी कि कंगारू और प्लेटिपस होगा, या क्यू एंड एस यानी कि कंगारू या किंगफिशर होगा, या डी में है क्यू एंड एस। अच्छा ये दोनों है, ये दोनों Q and S, Q and S है। तो भैया देख लो भाई, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ बच्चा। सर जी आप हैं साथ तो डरने की क्या बात है। बिल्कुल हम साथ हैं तो डरने की क्या बात है, है ना, बिल्कुल डरने की बात नहीं है, एकदम नहीं डरेंगे। चलो आंसर करो भैया, फटाफट आंसर करेंगे। सारे बच्चे ए आंसर कर रहे हैं। ए में क्या बोल रहा है, पी एंड क्यू यानी कि ये और ये, वेल एंड कंगारू, ये दोनों मैमल्स हैं। और मैमल जो है, मैमल ही जो है वो क्या करता है बच्चा, चाइल्ड बर्थ करता है, है ना, बच्चे जन्म देता है मैमल। तो आपका सही आंसर क्या है, ए है, P and Q only, P and Q only. ठीक है बच्चा, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर के आए, बहुत जबरदस्त आपका रिवीजन होने वाला है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। A penguin flippers help it to survive in water, which statement is correct about the flippers? यानी कि फ्लिपर्स के बारे में पूछा जा रहा है, फ्लिपर्स के बारे में पूछा जा रहा है। ये फ्लिपर्स का किसमें होता है भाई, पेंगुइन में होता है। पेंगुइन के जो विंग होते हैं ना उसको फ्लिपर्स कहते हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट फ्लिपर्स के बारे में सही है? ऑप्शन है they help in the penguin to fly in air, B है they help the penguin to swim in water, C में है they trap air bubbles to help the penguin float, और यहां पर है they help the penguin to get nourishment. इसमें से पूछा जा रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही, यानी कि तीन गलत है एक सही है। बताओ भैया इसका सही आंसर बताओ, सही आंसर बताओ भाई इसका, जल्दी फटाफट। एक सेकेंड सरफरोज, एक सेकेंड, एक सेकेंड आओ जरा। चलो भाई आंसर बताया क्या आप लोगों ने, क्या बताया, क्या होगा इसका सही आंसर, क्या होगा? इसको थोड़ा सा डार्क करो, ठीक है, ज्यादा ये शाइन हो रहा है व्हाइट, कुछ ज्यादा हो गया, नहीं ज्यादा हो गया ये, हाँ ये इतना ठीक है, ठीक।
चलिए भाई ठीक है, बढ़िया है, हाँ ठीक है, आंसर है बी, है ना। ये they help in the penguin to fly, भाई ये भी गलत है, सी भी गलत है, डी भी गलत है। आपका सही आंसर क्या है? They help the penguin to swim in water, water में स्विम करता है पेंगुइन फ्लिपर की मदद से, फ्लिपर की मदद से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The following description has been written by a pupil about an insect. कुछ डिस्क्रिप्शन लिखा गया है भाई इंसेक्ट के बारे में, कीड़े मकोड़े के बारे में। कौन सा डिस्क्रिप्शन जो है वो, which of the following is wrong about insect, इनमें से कौन सा गलत स्टेटमेंट है, है ना। पी क्यू आर एस दिया हुआ है, पी में दिया हुआ है थ्री लेग्स, क्यू में थ्री बॉडी सेगमेंट, आर में टू एंटीना, एस में है टू पेयर ऑफ विंग्स। तो ऑप्शन कौन सा गलत है इसमें, क्या नहीं होता है? ए में है पी यानी थ्री लेग्स, ए में क्या है थ्री लेग्स, बी में क्या है भाई क्यू यानी three body segment, three body segment, और सी में क्या है आर यानी कि टू एंटीना, और एस में क्या है D, two pair of wings. कौन सा गलत स्टेटमेंट है बताओ इसका सही आंसर। पहला ही स्टेटमेंट आपको गलत लग रहा होगा, पी यानी कि तीन लेग, यही तीन लेग, तो option A is the right answer, P, है ना। तीन लेग नहीं होते हैं कीड़े मकोड़े को, तीन लेग बिल्कुल नहीं होता। सर हिंदी में भी बताइए सर, हिंदी में ही तो बता रहे हैं, हिंदी में ही तो बता रहे हैं, कौन सा अंग्रेजी और फारसी बोल रहे हैं भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following animal breathe through body holes, इनमें से कौन सा जानवर है जो बॉडी के होल से सांस लेता है? यहां पर ये देखो, ये ग्रास हॉपर है, ये क्या है भाई? ये झिंगा मछली, ये चूहा, ये छिपकली। बताओ भाई कौन सा है भाई ऑर्गेनिज्म जो किससे सांस लेता है भाई? बॉडी के होल से सांस लेता है। सर मेरे math science इंग्लिश में 44.6% है, 11th एंट्रेंस के लिए एलिजिबल हूं, प्लीज बताइए सर, काउंसलिंग में कोई दिक्कत तो नहीं होगी? 44.6% भाई कर दो, भर दो, हो जाएगा। ओवरऑल कितना आ रहा है भाई? ओवरऑल परसेंटेज कितना आ रहा है? मोहम्मद फैसल। तो भाई ग्रास हॉपर, यही तो इंसेक्ट है ना, ग्रास हॉपर। इसमें क्या पाया जाता है? बॉडी होल, जिसको क्या बोलते हैं? स्पेरिकल्स बोलते हैं, है ना, स्पेरिकल्स, स्पेरिकल्स बोलते हैं, ठीक है। बॉडी होल, बॉडी होल नजर आ रहा है कीड़ा भाई, ठीक है, देख रहे हो कितना बेहतरीन क्वेश्चन हम आपको लिए लेकर आए, पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। Look at the classification table below, ये टेबल को देखेंगे, and which of the following could be X, यहां पर क्या होगा? देखो, lives on land rat, lives in water fish, lives on land and in water, यानी कि जमीन पे भी रह रहा है भैया और पानी में भी रह रहा है, जमीन पर भी एंड वाटर में भी, तो उसको क्या बोलते हैं? ऑक्टोपस, लायन, फ्रॉग, वल्चर। बताओ भाई, वैसा ऑर्गेनिज्म जो पानी में भी रहता है और जमीन पे भी रहता है उसको क्या बोलते हैं? आप लोगों को पता है। आप Whatsapp पे मैसेज करो, मोहम्मद फैसल आपसे वहां पे बात होगी, ठीक है, वहां पे बात होगी, आप Whatsapp पे मैसेज कर दो। सर कौन सा क्लास है भाई? ये आप क्लास 6 वालों के लिए है, क्लास 6 के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लेकर के आए हैं। डे 1 है आज, आज से लेकर के है ना 10 तारीख तक कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। सी बोला जा रहा है, सी फ्रॉग, तो भैया फ्रॉग, फ्रॉग क्या? फ्रॉग, इसको क्या बोलते हैं? एम्फीबियन। क्या बोलते हैं? एम्फीबियन, एम्फीबियन है ना। और एम्फीबियन का एग्जांपल आपका क्या है? फ्रॉग है, फ्रॉग। ठीक है, मजा आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following are birds, इनमें से कौन सा बर्ड्स है? बैट, ईमू, पेंगुइन या गूज। ऑप्शन है यहां पर ए में है पी क्यू एंड एस, यानी कि पी क्यू एंड एस यानी कि बैट, ईमू और गूज। बी में है P R S, bat, penguin, goose. C में है Q R S, emu, penguin, goose. और डी में है P Q R S, P Q R and S only, यानी कि सारे के सारे। बताओ इसका आंसर। क्वेश्चन जरा ध्यान से देखोगे, क्वेश्चन ध्यान से देखोगे। सर आई एम बैक, तूफानी भाई, बहुत बढ़िया तूफानी भाई। इसका आंसर करो भाई, इसका आंसर करो। इनमें से कौन सा बर्ड है भाई? चिड़िया है। तो इसका सही आंसर सी है, सी यानी कि ईमू ये भी बर्ड है, गूज ये भी बर्ड है, पेंगुइन ये भी बर्ड है, ठीक है। और आपका ये जो है, आपका ये जो बैट है, बैट बर्ड नहीं होता है। बैट क्या है? बैट मैमल में आता है। किसमें आता है?
मैमल में आता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपका सी है। सही आंसर क्या हो गया? C, Q R and S only, ठीक है, सही आंसर है। ओके बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन लेकर के आ रहे हैं। Study the table given below, which of these is incorrectly matched. ये टेबल को देखो और कौन सा गलत मैच किया गया है। ए में है polar bear fur, leopard feather, turtle shell और स्नेक स्केल। बताओ भाई, एनिमल्स और उसका आउटर कवरिंग दिया गया है। बोला कि पोलर बियर का आउटर कवरिंग फर होता है, जो लेपर्ड होता है उसका आउटर कवरिंग फेदर होता है यानी कि पंख, और टर्टल का आउटर कवर शेल होता है, और स्नेक का आउटर कवर स्केल होता है। बताओ इसका सही आंसर क्या होगा? सर मेरे पिछले एंट्रेंस में 78 सही थे लेकिन नहीं हुआ सिलेक्शन क्लास 6 के लिए, प्लीज बताएँ। अरे भाई जब आपका 78 सही था तो बिल्कुल आपका होना चाहिए था, या तो आपने ओएमआर शीट में गलती करी होगी, है ना, वो भी ध्यान में रखना पड़ता है, वो भी ध्यान में रखना पड़ता है। गलत क्या होगा भाई? लेपर्ड के ऊपर क्या है? फेदर होता है क्या? यही, ये वाला सही आंसर हुआ तब, है ना, ये वाला सही आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Animals use different method to escape from their predators, which one of the following is not true. क्या बोला गया कि जो जानवर होते हैं वो अलग-अलग मेथड का इस्तेमाल करते हैं अपने शिकारी से बचने के लिए, ठीक है। इनमें से बताओ कौन सा सही नहीं है, not true. The lizard sheds a wriggling tail to distract the enemy, the grasshopper has powerful hind legs to hop away quickly, crocodile, lizards and turtle use their legs to crawl on the ground, a snake and a worm use their legs to crawl on the ground. बताओ इनमें से कौन सा ऑप्शन गलत है। कितना इजी क्वेश्चन दिया गया है, कितना इजी क्वेश्चन दिया गया है। सर आप कैसे हो? बढ़िया है तूफानी भाई, बहुत मस्त। बताओ इसका आंसर करो, कौन सा गलत है पूछा जा रहा है, कौन सा गलत है, यानी तीन सही है एक ही गलत है। सर आप कहां से बिलोंग करते हो? भाई हम पटना से बिलोंग करते हैं, बिहार। आसिफ रजा। कोई बोल रहा है ए, देखो भाई लिजार्ड जो है, जो छिपकली जो है वो अपना पूंछ काट देता है ताकि भटक जाए, ताकि डिस्ट्रैक्ट हो जाए, है ना शिकारी। और ग्रास हॉपर जो अपना जो पीछे वाला पैर होता है उससे इतना जोर से उछलता है कि बहुत दूर चला जाता है, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है।
क्रोकोडाइल, लिजार्ड और टर्टल ये अपना पैर इस्तेमाल करता है रेंगने के लिए और स्पीड से भाग जाता है, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पर दिया गया है a snake and a worm use their leg to crawl on the ground. तो स्नेक के पास सांप होता है क्या? हाँ, सॉरी, स्नेक के पास लेग होता है क्या, पैर होता है क्या? नहीं होता है ना, तो यहाँ पे दिया गया, तो आपका सही आंसर यही होगा ना, यही गलत, यही जो है ये यही गलत है, बाकी सब तो सही है, बाकी सब तो सही है, ये गलत है। ठीक है, समझ में आया? समझ में आया बच्चा? चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Some animals have structural adaptation to mimic object found in their environment. Which of the following can change its color to match the surrounding? यानी कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एनवायरनमेंट में चेंजेस देख करके, है ना, वो अपना कलर उसी के हिसाब से कर लेता है ताकि वो शिकारी से बच जाए। Leaf insect, stick insect, chameleon या स्टोन फिश। बताओ नाइन का आंसर करो, कौन रंग बदलता है भाई? सर नाइन्थ क्लास का ऐप पर लाइव हो रहा है, वो ज्वाइन नहीं हो रहा सर, प्लीज हेल्प। ऐप पे कैसे ज्वाइन हो रहा है भाई? ऐप पे कैसे हो रहा है मैं चेक करता हूँ, एक सेकेंड रुक जाओ, देख लेते हैं भाई क्या गलती आ रही है ऐप पे, क्या है लाइव क्लास कैसे हो रहा है। एक सेकंड रुक जाना बच्चा, तब तक आप लोग इसका आंसर करोगे। कहाँ कोई क्लास है भाई, कहाँ कोई क्लास है, क्यों परेशान कर रहे हो मुझे? चलो तो इसका सही आंसर क्या होगा भाई? सी, कैमेलियन, गिरगिट। क्या होगा? गिरगिट। गिरगिट ही रंग बदलता है ना, देख रहे हो चैप्टर रिवाइज हो रहा है ना, बहुत बेहतरीन चैप्टर है ये। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The diagram below show a bird and a bat, in what way are the two animals similar? यानी कि यहाँ पर नीचे एक डायग्राम दिया गया, एक चिड़िया का डायग्राम है और एक चमगादड़ का डायग्राम है। बोल रहा है कि इन दोनों में, इन दोनों में देखो चमगादड़ जो है, बैट जो है, बैट जो है वो मैमल है। क्या है?
मैमल है और बर्ड, बर्ड भैया ये जो है ये, ये बर्ड है, ठीक है। तो इन दोनों में कॉमन क्या है? तो ऑप्शन है दे बोथ हैव विंग्स, दोनों के पास पंख है, दे बोथ ले एग्स, दोनों अंडे देती है, या दे बोथ हैव बीक्स, दोनों के पास चोंच है, या दे बोथ हैव फेदर्स, दोनों के पास पंख है। बताओ इसमें से क्या मेन चीज कॉमन है भाई, बताओ, बताओ इसका आंसर, 10 का आंसर करो। amu में मोबाइल अलाउ है? अरे भाई बहुत बढ़िया, हाँ भाई अलाउ है, काहे नहीं अलाउ है, स्कूल में अलाउ नहीं है, ठीक है, हॉस्टल में तो होगा ना। ए बोल रहे हो, ए बिल्कुल सही, ए है ना, दोनों के पास दो जो मेन कॉमन चीज है वो क्या है, विंग्स, जिससे वो उड़ते हैं, जिससे वो क्या करता है, फ्लाई करते हैं, ठीक है, विंग्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Birds that swim in water have, मतलब वैसी चिड़िया जो पानी में तैरते हैं उसके पास क्या होता है? ऑप्शन है वेब्ड फीट, बी में है क्लॉड फीट, सी में है लॉन्ग लेग्स और डी में है शॉर्ट लेग्स। बताओ इसका आंसर, बताइए इसका आंसर बताइए बच्चा party. Sir amu entrance exam 9 कब होगा? भैया 19 मार्च को होगा और 6 क्लास का 12 मार्च को होगा, ठीक है, 12 मार्च को होगा। तो इसका सही आंसर क्या है? वेब्ड फीट। क्या है? वेब्ड फीट, यानी कि इसका जो पैर होता है उस बर्ड का वो कुछ इस तरीके से होता है, यानी कि अगर बनाया जाए ये एक पैर, ये दो पैर, ये तीन पैर, तो इसमें ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, ये ऐसे ऐसे होते हैं, ये इस तरीके से पैर। तो इससे क्या होते हैं, इसको बोलते हैं वेट फीट। इससे पानी ऐसे पीछे फेंक सकते हैं ताकि आगे तैर सके, ठीक है। तो इसका सही आंसर है वेट फीट। अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन क्या है देख लो, इस मछली को देखो और इसके ऊपर जो ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिया गया है, देखो यहाँ पर कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिया गया है, है ना, ये वाला, इसको क्या कहते हैं? Why is structure P important to the fish? और ये स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट क्यों है मछली के लिए? It helps the fish in swimming, ये स्विमिंग करने के लिए में मदद होता है, या it helps the fish in finding direction, या डायरेक्शन फाइंड करने के लिए हेल्प करता है, या it helps the fish in maintaining its balance, या ये बैलेंस मेंटेन करने के लिए किया जाता है। बताओ इसका सही आंसर बताओ, बताओ भाई 12 का आंसर करो।
और एक और ऑप्शन है it helps in protecting the body, it helps in protecting the body. अब बताइए, और इसको बोलते क्या है? ये जो पी है इसको बोलते हैं स्केल। क्या बोलते हैं? स्केल्स, स्केल्स बोलते हैं, ठीक है। चलो आंसर करो इसका। <coughs> पता भाई, बताओ इसका सही आंसर बताओ। सर class 9 के लिए भी करवाइए प्लीज सर, प्लीज। अरे होगा भाई, सर इंसानी है, है ना। इसका सही आंसर क्या होगा? डी, प्रोटेक्ट करता है फिश के बॉडी को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following animal breathe through gills? इनमें से कौन सा जानवर गिल्स के जरिए सांस लेता है? ये देखो, ये क्या है? स्नेक, ये फिश, ये वॉलरस, और ये क्या है? क्रैब। ऑप्शन है D only, only A and C, only B C या ओनली ए बी सी। बताओ इसका आंसर। इनमें से कौन सा गिल्स के जरिए सांस लेता है भाई? गिल्स के जरिए सांस कौन लेता है बताओ, बताओ बच्चा पार्टी, गिल्स के जरिए कौन सांस लेगा? गिल्स के जरिए सांस लेता है भाई फिश एंड क्रैब, यानी कि only B and C, only B and C is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following uses its leg as oars? Prawn, tadpole, water boatman या मोथ? बताओ इसका आंसर, बताइए भाई, बताइए। देखो यहाँ पर ये जो वाटर बोटमैन है ये इंसेक्ट है, ये क्या है? इंसेक्ट है। तो ये अपने पैर को, है ना, जैसे नाव के जो ओर्स होते हैं ना, उस तरीके से यूज करता है तैरने के लिए, ठीक है। तो वाटर बोटमैन ये इंसेक्ट है, ये क्या है? ये इंसेक्ट है।
इंसेक्ट है। तो यही सही है, C is the right answer. तो कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हम करा रहे हैं, आप ही के चैप्टर से है, है ना। ये सारा अगर आप लोग कर लोगे ना तो इससे बाहर, बाहर कोई क्वेश्चन कुछ नहीं आने वाला है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Birds can fly due to light body weight, this is due to blank bones. Birds जो है वो इसलिए उड़ पाती है क्योंकि उसका बहुत हल्का वजन होता है, वजन ज्यादा नहीं होता। और ये वजन ज्यादा इसलिए नहीं होता क्योंकि उसकी जो हड्डी होती है वो क्या होता है, हार्ड होता है, सॉफ्ट होता है, सिलेंड्रिकल होता है या हॉलो होता है, यानी खोखला होता है। बताओ इसका आंसर। अरे भाई पढ़ लो, आसिफ रजा, पटना से कहां से, पटना से कहां से, पटना से कहां से, भाई पटना से फुलवारी शरीफ से, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, हॉलो बोन्स, खोखला होता है हड्डी, है ना, इस तरीके से हड्डी है और बोन जो है वो अंदर से खोखला है, तभी हल्का वेट है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Read the information about an animal X in the box given below. एक एनिमल है एक्स, इट्स प्लांट पार्ट्स, वो क्या खाते हैं, प्लांट के पार्ट्स खाते हैं। It gives birth to young ones and feed them with milk, और वो जो है वो बच्चे जन्म देती है और उस बच्चे को वो दूध पिलाती है। तो वो एक्स जानवर है कौन, फॉक्स है, है ना, बकरी है, टाइगर है या लायन है। अब देखो ये बोला कि प्लांट पार्ट्स यानी प्लांट ईटर्स है, that means herbivores, that means herbivores की बात हो रही है। तो इनमें से कौन सा हर्बीवोर्स है भाई, फॉक्स, गोट, टाइगर या लायन? बताइए इसका आंसर। कितना मजेदार क्वेश्चन है, घुमा फिरा के क्वेश्चन आज करा रहे हैं, ठीक है। देखो आंसर बताओ इसका। तो इसका सही आंसर क्या है, बकरी, है ना, गोट, और वो मिल्क देता है भाई। What is the adaptation by which a grasshopper protect itself from being eaten by its predator? तो इनमें से कौन सा एडेप्टेशन है ग्रास हॉपर के पास जो वो अपनी जान बचा लेता है भाई शिकारी से? क्या एडेप्टेशन है? इट टेस्ट बैड, या it can crawl away quickly, वो बहुत जल्दी रेंगता है, या it can camouflage itself in the grass, camouflage का मतलब वो ग्रास में मिक्स हो जाएगा अपना कलर चेंज करके, या it has a poisonous sting, या उसके पास एक खतरनाक स्टिंग होता है, डंक होता है। बताओ इसका आंसर 17 का। तो भाई ग्रास हॉपर जो है वो मिक्स हो जाता है ना घास में, क्योंकि घास भी ग्रीन होता है, ग्रास हॉपर भी क्या होता है, ग्रीन होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, it can camouflage itself in the grass, वह घास में मिल जाएगा, कलर चेंज कर लेगा।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which animal is being referred to in the information given below? Changes skin colour, has a long tongue, lay eggs. बताओ ये किस जानवर के, के बारे में बताया जा रहा है भाई? किस जानवर का फीचर्स है कि वो अपना रंग बदलता है, उसकी लंबी जुबान होती है और वो अंडे देने वाला होता है? तो a chameleon, a flying fish, a giraffe या अ क्रोकोडाइल। बताओ इसका आंसर, बताइए इसका आंसर बताइए। तो भाई वो क्या है भाई? वो कैमेलियन है। क्या है? कैमेलियन, गिरगिट। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत क्वेश्चन है आज। The reason that an adult turtle has few predators is because of. The reason that an adult turtle has few predators is because of its small eyes, its big feet, its thick shell या its large mouth. मतलब किसकी वजह से जो है टर्टल का शिकारी बहुत कम होते हैं? 19 का आंसर बताओ। तो अगर उसका, अगर उसके आसपास खतरा महसूस होता है तो कछुआ क्या करता है? अपने शेल के अंदर घुस जाता है, जो ऊपर ढाल बना होता है, है ना। तो ये किसकी वजह से होता है? It's thick shell. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The organism given below are similar as they all, as they all. कि कैसे ये सारे ऑर्गेनिज्म सिमिलर है भाई? क्रॉल, फ्लाई, ईट इंसेक्ट या फिर take care of their young ones. बताओ इसका आंसर, कैसे सिमिलर है, कैसे इसको सिमिलर मान सकते हैं? क्या है कॉमन फीचर इन सब में? देखो मॉस्क्यूटो बर्ड है और ये ग्रास हॉपर है भाई, बताओ। उड़ना, उड़ना कॉमन फीचर्स है, है ना, उड़ना कॉमन फीचर्स है। B is the right answer. चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Webbed feet is an adaptation in, webbed feet किसका एडेप्टेशन है? Aerial birds, reptilian birds, aquatic birds या ऑस्ट्रिच। पैर वेब्ड किसका होता है, है ना? तो ये अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया वेब्ड फीट के बारे में। तो भाई जो तैरता है वही ना, तो तैरने वाली चिड़िया के का जो पैर होता है वो वेब्ड होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Observe the organism below. Organism देखो भाई, ये क्या है भाई? ये तोता है, ये वॉर्म है, ये मेढक है। P Q R. Which of these animal breathe through moist skin, यानी कि कौन अपने स्किन के जरिए सांस लेता है, मॉइस्ट स्किन के जरिए सांस लेता है। ये बर्ड, ये अर्थवॉर्म, ये क्या है भाई? अर्थवॉर्म है, अर्थवॉर्म है। और ये फ्रॉग है, फ्रॉग है। ऑप्शन है ओनली पी एन क्यू, ये और ये, या बी पी एन आर, ये और ये, या C only Q and R, ये दोनों, या फिर डी पी क्यू आर, या तीनों। बताओ इसका आंसर, कौन मॉइस्ट स्किन से सांस लेता है? 22।
तो भैया अर्थवर्म और फ्रॉग यही दोनों जो है वो स्किन से सांस लेता है। तो इसका सही आंसर है सी। इसका सही आंसर क्या है? C. C is the right answer, C बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The bat does not belong to the same group of animal as the other three living things because it, यानी इन तीनों से ये मैच नहीं कर रहा है, ये अलग ग्रुप में आता है बैट, है ना, मुर्गी और ये जो तोता और ये पेंगुइन है इससे अलग ग्रुप में आता है। क्यों? इज अ कार्निवोर, क्या ये कार्निवोर है, क्या ये गोश्त खाने वाला होता है, या कैन फ्लाई, ये उड़ सकता है इसलिए, या हंट एट नाइट, ये रात में शिकार करती है इसलिए, या डज नॉट हैव फेदर्स, या इनके पास पंख नहीं होता इसलिए। बताओ इसका सही आंसर बताइए, बताइए भाई। तो इन सबके पास फेदर होते हैं और इसके पास, बैट के पास फेदर नहीं होता, तो इसका सही आंसर है D, D, D is the right answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The figure show in animal, कौन सा फिगर यहां पर शो हो रहा है? Fish. Which of the following animal breathes in the same way as the animal shown in above, यानी इसके जैसा कौन सा जानवर है जो इसी के जैसा सांस लेता है, यानी गिल से सांस लेता है, गिल से सांस लेता है, गिल से। प्रॉन है ना, कैटरपिलर, वेल या वॉर्म, बताओ इसका आंसर। तो भैया प्रॉन है ना, ये झींगा मछली आप लोगों ने खाया होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Penguins live in the polar region, penguins कहां रहता है? पोलर रीजन में, बर्फीले प्रदेश में। Which adaptation enable them to survive, कौन सा एडेप्टेशन उसके बॉडी के अंदर होता है जो उसको जिंदा रखने का काम करता है? ऑप्शन है they have a layer of fat under their skin, है ना, उसके अंदर चमड़े के अंदर क्या जमा हुआ, चर्बी जमा हुआ है, चर्बी स्टोर होता है, या दे हैव वेब फिट, उसके पास वेब फिट है, या they migrate to warmer climate during winter, winter आने पे वो गर्म, अ, वाले क्लाइमेट में च-, जो है माइग्रेट कर जाता है, ऐसा तो नहीं है। ऑप्शन देखो क्या लिखा हुआ है, only 1 and 2, only 2 and 3, only 1 and 3 या 1 2 3। बताओ भाई कौन सा एडेप्टेशन होता है पेंगुइन के अंदर? तो इसमें जो है सिर्फ और सिर्फ 1 सही है और 2 सही है, 3 सही नहीं है, यानी कि A is the right answer. यानी कि उसके, अ, जो लेयर होते हैं फैट का, स्किन के अंदर फैट का लेयर होता है, है ना, फैट लेयर होता है, फैट लेयर होता है और वेब्ड फीट होते हैं ताकि वो पानी में तैर सके। चलिए next question, travelling long distance and to distances to avoid hardship of winter is called. यानी कि मान लो बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है और उस एरिया को छोड़ करके जानवर दूसरे एरिया में चले जाते हैं, है ना, ट्रैवल कर जाते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको माइग्रेशन बोलते हैं, एडेप्टेशन बोलते हैं, हाइबरनेशन बोलते हैं, या फिर एस्टिवेशन बोलते हैं। बताओ इसका आंसर, बताइए इसका आंसर बताइए। तो क्या होता है इसका आंसर? माइग्रेशन होता है। क्या आंसर होता है? माइग्रेशन। माइग्रेशन, एक जगह से दूसरे जगह जाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following animal lives in desert? इनमें से कौन सा जानवर डेजर्ट में रहता है? रेगिस्तान में, रेतील जहां पर मरुस्थल जिसको बोलते हैं वहां रहता है, डेजर्ट एरिया में पाया जाता है। फ्रॉग, पोलर बियर, फिश या कैमल? बताइए इसका आंसर। बताओ भाई, कितना जबरदस्त है। अगर मजा आ रहा है तो सारे थम्स अप करेंगे इस तरीके से, थंब इंप्रेशन देंगे। किसको किसको मजा आ रहा है बताओ भाई। तो भाई कौन रेगिस्तान में रहता है भाई? कैमल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं next question. The figure show shows an animal. एक फिगर यहां पे दिया गया है, इसके बारे में क्या लिखा हुआ है कि how does the animal protect itself from extreme weather condition. ये जो एनिमल है वो कैसे, कैसे बचेगा अगर उसका जो एनवायरनमेंट में चेंजेस आ जाएगा। इट अंडरगोज हाइबरनेशन, ये हाइबरनेशन पे चला जाएगा। It has a very thick cover of feathers, इसके पास बहुत मोटा लेयर होता है फेदर्स का, है ना। या it migrate to warmer place, या ये गर्म वाले जगह पे चले जाएंगे, या इट हैज फोल्डेड स्किन, या इसके पास फोल्डेड स्किन होता है। ये एक बर्ड है भाई, अगर उसके एरिया का टेम्परेचर बिल्कुल डाउन हो गया, बहुत ठंडा पड़ गया, तो फिर ये क्या करेगा, क्या करेगा? तो वही ऑप्शन यहां पे दिया गया है। 28 का आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? चिड़िया ही ना माइग्रेट कर जाते हैं। साइबेरियन क्रेन के बारे में बताया गया था, है ना, माइग्रेट कर जाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं, वार्मर प्लेस पे चले जाएंगे। Next, look at the group below carefully. यहां पर कुछ ग्रुप बनाया गया है। एक्स में है डियर, गोट, शिप, वाई में lizard, frog, cat. An animal P can be placed in both group, which of the following animal could be, uh, could P be? तो इसमें से जो है पी जो है, क्या क्वेश्चन दिया है भाई, क्या क्वेश्चन है मेरे लाल, देखो जरा। हाँ रिप्लेस कर पाएंगे भाई, बताओ जरा। गोट, रैट, रैबिट, स्नेक।
देखो ये सब जो है, ये सब, ये सब अलग में आ गया है ना, ये अलग आ गया, ये सब आपका आ गया किसमें भाई, हर्बीवोर्स में आ गए हैं। और ये सब जो है वो इंसेक्ट खाने वाले हैं। क्या सब है, इंसेक्ट खाने वाले हैं, लिजार्ड, फ्रॉग, कैट इंसेक्ट नहीं होता, तो कैट को रिप्लेस क्यों करेंगे, यही पी है, इसको रिप्लेस किससे कर देंगे, इसको रिप्लेस जो है हम किससे कर देंगे भाई, स्नेक से कर देंगे। किससे कर देंगे, स्नेक से कर देंगे। इसका सही आंसर यही है ना भाई, देखो जरा, ये तो मेरे को भी कंफ्यूज कर दिया ये क्वेश्चन। सी है, सी, रैबिट। हाँ? ये क्या है भाई, 28, कौन सा क्वेश्चन है, 29, 29 का बी, रैट, 29 का रैट, रैट होगा इसमें भाई, रैट। ये क्वेश्चन थोड़ा सा ऊट पटांग की तरह लग रहा है मुझे, है ना, अनसफिशिएंट क्वेश्चन है सर, नहीं समझ में आया, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, बाद में देखा जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर करते हैं। क्या दिया गया है, some animals blend their body shape और colour into the environment so as to camouflage themselves. Some animals and the place where they will normally camouflage themselves are furnished below. Which of the following do you think as have been wrongly matched? तो ये सारे कुछ ऐसे जानवर दिया गया है जो अपना रंग बदल देता है एनवायरनमेंट को देख करके, अगर प्रीडेटर आते हैं तो कौन सा गलत है वो ऑप्शन दिया गया। तो कैमिलियन जो गिरगिट है वो पेड़ के जो छाल होता है उससे, उस, उससे अपना कलर मैच कर लेता है। स्टिक इंसेक्ट जो है वो लीफ में जाकर के अपना कलर उसी के जैसा कर लेता है। स्टोन फिश जो है वो पत्थर में के आसपास जाकर के पत्थर की तरह अपने आप को कर लेता है। ग्रास हॉपर जो है वो ग्रास और ट्रीज में जाकर के क्या कर लेता है भाई, अपने आप को मैच कर लेता है। लीफ इंसेक्ट जो है वो पत्थर में जाकर के अपने आप को पत्थर उसके जैसा कर लेगा। बताओ कौन सा गलत है, वो पूछा जा रहा है, वो पूछा जा रहा है। थर्टी का बताओ, थर्टी का बताएंगे आंसर। तो इसका सही आंसर है टू एंड फाइव ओनली, यानी कि स्टिक इंसेक्ट लीफ में मैच नहीं करता अपने आप को, ये गलत है। और फाइव लीफ इंसेक्ट लीफ में अपने आप को मैच करता है, है ना, रॉक में मैच नहीं करता, तो ये और ये गलत है, ठीक है, ये और ये गलत है। ओके, देखो ये रिवीजन करने का एक तरीका है, ये सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन हम करा रहे हैं ताकि आपका रिवाइज हो जाए चैप्टर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
The animals given below are similar in some way, ये सारे सिमिलर है किस वे में, है ना। Name the features common in all these, एक फीचर्स का नाम बताओ जो सब में कॉमन हो। स्केल्स पाए जाते हैं, फेदर्स पाए जाते हैं, सेल्स पाए जाते हैं, या मॉइस्ट स्किन पाया जाता है। बताओ इसका आंसर, 31 का आंसर। शेल पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं? शेल, है ना। स्नेल में, क्रैब में, प्रॉन में क्या पाया जाता है? शेल पाया जाता है। ये कॉमन फीचर्स है, ये कॉमन फीचर्स है बच्चा। अब देखो यहां पर P on Q, R and S, Q and S only fed on R. R is one of the earth natural resources, which are, which is most probably true of the following. बड़ा खतरनाक क्वेश्चन है ये, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आते नहीं है आपके एग्जाम में, लेकिन हम आपका माइंड शार्प करने के लिए कर रहे हैं, ठीक है, ताकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस अगर आ जाए तो आप लोग कर लो। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? P feeds on Q, P जो है वो Q को खाता है, R and S and Q and S only fed on R, वो R को खाता है, Q and S। और R जो है, R है नेचुरल रिसोर्सेज, R क्या है? नेचुरल रिसोर्सेज। बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन पूछा गया है। तो which is most probably true of the following? P is an omnivore, R is a herbivore, S is a omnivore and Q is a carnivore. बताओ इसका आंसर, 32 का आंसर करो। ऐसा हार्ड क्वेश्चन दे दिया आप लोग, दिमाग हिल जाएगा। देखते हैं कौन करता है भाई। समझ में आया? समझ में आया? ये क्वेश्चन बहुत ही टफ क्वेश्चन है, लेकिन समझना। P जो है वो Q को खा जाता है और Q और S जो है वो सिर्फ और सिर्फ R खाता है, सिर्फ और सिर्फ R खाता है। और R is one of the natural resources, और R जो है वो नेचुरल रिसोर्सेज है। तो समझ लेना R क्या है भाई, R आपका ग्रास है और Q और S क्या खाता है? घास खाता है। और P जो है वो Q को खा जाता है। दैट मीन्स P जो है वो क्या खा रहा है भाई? फ्लेश खा रहा है, ठीक है।
बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है भाई P is an omnivore. P जो है वो ओमनीवोर है, पी जो है वो सारी चीज खा लेता है। खैर बड़ा डेंजर क्वेश्चन है, बड़ा डेंजर क्वेश्चन है, इसको भी स्किप कर दो, अगर नहीं आ रहा है, दिमाग नहीं चल रहा है तो कोई बात नहीं। अब देखो यहां पर ये क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन देखेंगे। Given below are adaptation that allow aquatic animals to move easily in water, यानी कुछ एडेप्टेशन है जो पानी में उसको हेल्प करता है तैरने में। A, a streamline body, B, breathing tubes, C, web feet, D, gills और ई, फिन्स। तो which of the above help aquatic animals to move easily in water, भाई कौन जो है वो आसानी से तैरने में मदद करता है? A B E, A C E या ए बी सी ई या ए बी सी डी ई, यानी कौन पानी में तैरने में अ-, मदद करता है? तो भाई स्ट्रीमलाइन बॉडी होना चाहिए, ब्रीदिंग ट्यूब ये नहीं होना चाहिए, वेब फिट होना चाहिए, गिल्स की जरूरत नहीं है, फिन्स की जरूरत है, यानी कि ए सी और ई होना चाहिए। तो ए सी ई कहां है भाई? ये है। B is the right answer, B is the right answer, B बिल्कुल सही आंसर है, बी बिल्कुल सही आंसर है। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। How are birds adapted for flight? Birds को किस तरीके से अडेप्ट किया गया है कि वो उड़ पाए? Their body shape, smooth waxy feathers, hollow bones या बीक्स। अब बताओ A and B, C and D, A B C या ए बी सी डी, बताइए भाई। 34 का आंसर करो। बॉडी शेप सही होना चाहिए, हॉलो बोन्स होना चाहिए और स्मूथ वैक्सी फेदर होना चाहिए। ए बी सी, यानी कि आपका C is the right answer. ये बीक की जरूरत नहीं है उड़ने के लिए, चोंच नहीं भी रहेगा तो उड़ लेगा, चोंच नहीं भी रहेगा तो उड़ लेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Study the concept map below. कुछ कॉन्सेप्ट मैप दिया गया है, बहुत टफ टफ क्वेश्चन आ रहा होगा, लेकिन भैया चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, है ना। आप पीवाईक्यू करोगे ना वो सब आसान लगेगा। देखो यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है। एक्स एक ऑर्गेनिज्म है जो can breathe through the moist and thin skin, ये स्किन से भी सांस ले सकता है। ये अंडे पानी में देता है, ये जमीन और पानी दोनों पे रहता है, और ये एग जो है जो फर्टिलाइज होता है वो एक्सटर्नली फर्टिलाइज होता है, यानी बॉडी के बाहर फर्टिलाइज होता है। तो इनमें से कौन सा प्राणी है जो ये सारे फीचर्स अपने बॉडी के अंदर रखे हुआ है? मॉस्क्यूटो होगा, फ्रॉग होगा, फिश होगा या वॉलरस होगा। तो इसका सही आंसर है फ्रॉग। इसका सही आंसर क्या है? फ्रॉग, फ्रॉग है ना। यहाँ पे तो क्या लिखा हुआ है? Can live both land and water, amphibian, frog है। Frog is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। Observe the animals given below. कुछ, अ, एनिमल्स यहाँ पे दिया गया है भाई, पेंगुइन है, टर्टल है, वॉलरस है, ठीक है। अब उसके बारे में कुछ दिया गया है, they have flippers to help them move in water, they can live both on land and in water, they have lungs to breathe in oxygen. इसका सही आंसर बताओ, इसका सही आंसर बताओ।
36 का आंसर करेंगे। तो भाई तीनों में ये सारी चीजें पाई जाती है, ये भी, ये भी, ये भी, यानी कि आपका D is the right answer, D बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, डी बिल्कुल सही आंसर। जल्दी जल्दी करें भाई, क्वेश्चन बहुत है। अब देखो यहाँ पे कुछ दिया गया है, यहाँ पे कुछ दिया गया, ये तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना, 37 का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? Anish spotted an animal during his visit to reservoir, मतलब वो कहीं गया, रिजर्वोयर मतलब पानी के पास गया तो उसको कुछ जानवर दिखे भाई। The animal swim and has a tail, एक जानवर तैर रहा था, उसके पास पूंछ था। It also spend its entire life in water, वो पानी में ही पूरा जीवन जो है बिताता है। It can not live without water, वो पानी के बिना नहीं रह सक-, नहीं रह सकता। Which of the outer covering does the animal Anish saw most likely to have, तो वो उस जानवर को, जिस जानवर को उसने देखा उसका आउटर कवरिंग क्या होगा। अब देख लो भाई आउटर कवरिंग क्या होगा, यही होगा ना, मछली देख लिया भाई उन्होंने, जिंदगी भर पानी में ही रहता है, पानी के बिना जिंदा नहीं रह पाएगा, पानी के बिना जिंदा नहीं रह पाएगा। कितना लंबा चौड़ा, मतलब इजी क्वेश्चन को घुमा घुमा के पूछ रहा है, इसीलिए हम जानबूझ के इस तरीके के सेशन लेकर के आए हैं आप लोग को मजबूत करने के लिए। Camels have thick leathery pad under their heels, this help them walk in the hot sand, swim easily, climb steep slopes या नन ऑफ दीज। तो भाई ये तो आपका यही सही आंसर होगा, है ना। गद्देदार पाँव होते हैं कैमल के ताकि वो सैंड पे चल पाए, और मोटा इसलिए होता है ताकि उसको गर्म ना लगे, है ना। क्वेश्चन तो बहुत है बच्चा, क्वेश्चन बहुत है। 50 क्वेश्चन हम कराएँगे, 50 क्वेश्चन सरफरोज सर कराएँगे, रिप्रोडक्शन इन प्लांट का क्वेश्चन, ठीक है। 38, चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following animal and its respiratory organ is paired correctly? अब देख लो भाई कौन सा मैच सही है। पैरोट लंग से सांस लेती है, फिश गिल्स के जरिए, अर्थवर्म स्किन के जरिए, कॉकरोच गिल्स के जरिए। बताओ कौन सा सही है ना, animals its respiratory organ is paired correctly, कौन सा सही मैच्ड है बताओ भाई। 1 2 3 कहाँ है? 1 2 3, D is the right answer. Cockroach gills के जरिए सांस नहीं लेता, यही गलत है, यही गलत है। तो आपका ये सही है, 1 सही है, 2 सही है, 3 सही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following statement about animals are true? इनमें से कौन सा है एनिमल्स के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? ऑप्शन है amphibians are the only group of animals without any outer covering on their skin. अरे ये कैसा बात है भाई, Birds are the only group of animals with an outer body covering of feathers. Fish are the only group of animals with an outer body covering of scales. Mammals are the only group of animals with an outer covering of hair and suckle their young. अब देखो बताओ इसमें कौन सा स्टेटमेंट, कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, बताओ इसका आंसर। नाइन्थ का आज नहीं होगा बच्चा, नाइन्थ का आज नहीं होगा। फोर्टी, फोर्टी का आंसर करो भाई। तो फोर्टी का आंसर बी सही है और डी सही है, ये गलत है, ये गलत है, यानी कि इसका सही आंसर है बी एंड डी। ठीक है, ये स्केल्स सिर्फ मछली में नहीं और भी कई जानवरों में होते हैं, स्नेक में पाए जाते हैं। Which of the following animal is an omnivore, इनमें से कौन सा ओमनीवोर है? स्नेक, क्रोकोडाइल, रैबिट या फिर ये रैट। तो आपका रैट ही होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Match the following terms in column 1 with their example in column 2। Match करना है। एक्वेटिक, वाटर, टेरेस्ट्रियल, जमीन पे रहने वाले, लैंड, एरियल, ट्री, एर्बोरियल, एयर। तो यहाँ पे देख लो भाई कौन सा मैच हुआ 42 का। 42 का हो गया ए, पी का 3, पी का 3, ठीक है, क्यू का 4, क्यू का 4, ठीक है, और आर का 2, आर का, आर का 1 ना, और एस का, आर का 2। अच्छा अच्छा, एर्बोरियल का एयर होता है, एर्बोरियल का एयर होता है, एरियल का जो है वो, एरियल का एयर, एर्बोरियल का ट्रीज होता है, एर्बोरियल का ट्रीज होता है। एस का 1, एस का 1, ठीक है, ठीक है, ठीक है, गुड। रिजवी देख लो, बड़े अलग-अलग तरह के आज क्वेश्चन लेकर के आए हैं, आप लोगों का दिमाग जो है वो दुरुस्त नहीं होगा। Look at the figure given below, it has few predators because of its hard shell. किसकी वजह से? हार्ड शेल। ये तो रिपीट कर गया question. Which of the following is called the ship of the desert? किसको बोलते हैं भाई रेगिस्तान का जहाज? कैमल को। किसको बोलते हैं? कैमल को। थोड़ा जल्दी करते हैं। आइडेंटिफाई मैमल्स, इनमें से मैमल को देखें भाई कौन है? सील है, वेल है, इचिडना है, डॉल्फिन है या प्लेटिपस है। ये क्वेश्चंस हो गए भाई, ये क्वेश्चन हो गए।
<coughs> डॉल्फिन प्लेटिपस, बताओ इसमें मैमल को वो करो। ये तो क्वेश्चंस है, ये तो क्वेश्चंस है, इसमें आइडेंटिफाई करना है, लिखना है भाई। ये सब के सब मैमल है, ये सब के सब मैमल है, ठीक है, सबके सब मैमल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Study the animal shown below, name the insect and give reason to justify your answer. ये तो रिटन क्वेश्चंस आ गए भाई। यहां पर देखते हैं, which of the following organism is adapted for survival in cold region. Cold region में कौन कौन सा है? तो ये पेंगुइन और ये पोलर बियर, ठीक है, यानी आर एस, यानी कि C is the right answer, C is the right answer. Okay बच्चा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The hump of camel helps in storing. Hump यानी पूठ कैमल का, ये देखो ऊंट, ऊंट, तो ये जो हम्प है ये क्या स्टोर करता है? तो ये स्टोर करता है फैट। क्या स्टोर करता है? Fat. C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। द हम्प ऑफ कैमल भाई फैट, यही है, यही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बस। चलो भैया, तो आज जो है हमने डिफरेंट लाइफ स्टाइल के बहुत सारे पॉसिबल क्वेश्चन करा दिए हैं। अब मिस्टर सरफरोज सर आएंगे और वो आपको प्लांट रिप्रोडक्शन इन प्लांट के क्वेश्चंस कराएंगे, ठीक है। मजा आया आप सभी बच्चों को? मजा आया तो बता दो भाई, सभी बच्चों को मजा आया? अभी कंटिन्यू रहेगा भाई, अभी कंटिन्यू रहेगा। अभी सरफरोज सर जो है वो रिप्रोडक्शन इन प्लांट के क्वेश्चंस कराएंगे। टोटल आज 100 क्वेश्चन होने वाला है। सर इलेवेंथ batch कब लाओगे? इलेवेंथ batch आ चुका है, इलेवेंथ batch आ चुका है। और अलीगढ़ जंक्शन 2.0 जाकर Education Adda लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, वहां पे कोर्स सेक्शन में अलीगढ़ जंक्शन 2.0 है, उसको ज्वाइन करें। 1 मार्च से क्लासेस शुरू होगा, ठीक है। चलो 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 ठीक है, अब जो है वो अब सरफरोज सर आएंगे, ओके ठीक।
हेलो, वेलकम बैक। अच्छा वेलकम मेरा हुआ है, आप लोग तो यहीं पर हो, ठीक है। पहचानते हैं हमको आप लोग, चिनते हैं। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। एक मिनट, वालेकुम अस्सलाम मिस्टर फिरदौस। कहाँ गए सर? सर चले गए, अब हम हैं, ठीक है, सर तो चले गए हैं। वालेकुम अस्सलाम, गुड नाइट। ओहो गुड नाइट अभी नहीं जाना है, अभी गुड नाइट नहीं करना है, अभी एनिमल ये प्लांट वाला क्वेश्चन करना है, प्लांट वाला क्वेश्चन करना है, प्लांट वाला भी क्वेश्चन आएगा भैया, प्लांट वाला भी क्वेश्चन आएगा। चलिए तो प्लांट वाला क्वेश्चन करते हैं, प्लांट लाइफ का। इससे पहले जो शदाब सर करा रहे थे वो हमारा मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था, यानी कि यहाँ पर से क्वेश्चन आने के चांस ज्यादा हैं। ये वाला जो क्वेश्चन लेकर आए हैं इसका बहुत ज्यादा आ, मतलब आ, क्या बोलते हैं, उम्मीद है कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा। और इससे, इस वाले क्वेश्चन सीरीज से आपका चैप्टर भी रिवाइज होगा, क्योंकि क्वेश्चन से चैप्टर रिवाइज ज्यादा होता है, ठीक है। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम Naved Akhtar, unknown world but true fact, ठीक है, वालेकुम अस्सलाम। शुरू करें? मेरा नाम लीजिए सर, मेरा नाम। वालेकुम सलाम रमजान, मोहम्मद रमजान। चलिए शुरू करें, चलिए हो गया भैया। फरहान रिजवी, चलिए ठीक है, ले लिया आपका नाम। आइए शुरू करते हैं। परवीन अख्तर, वालेकुम सलाम। चलिए आइए, पहला सवाल प्लांट, प्लांट लाइफ का है। किसका ये सवाल है? ये सवाल है प्लांट लाइफ का, प्लांट लाइफ का, ठीक है। सीड आर डिस्पर्स्ड बाय, बताइए ये जो डिस्पर्स, डिस्पर्स्ड वर्ड लिखा हुआ है, डिस्पर्शन, डिस्पर्शन ऑफ सीड हमारा टॉपिक था। सीड कैसे डिस्पर्स होता है? डिस्पर्स का मतलब होता है क्या? क्या डिस्पर्स का मतलब क्या होता है? लोकेशन चेंज, लोकेशन चेंज, ठीक है। सीड का लोकेशन चेंज यानी कि जो सीड जहां पर जर्मिनेट हुआ है वहां से कहीं और लगना, इसको बोलते हैं लोकेशन चेंज। तो सीड का डिस्पर्शन कहां होता है, मतलब कैसे होता है? वाटर से होता है, या एक्सप्लोजन ऑफ फ्रूट से होता है, या विंड से होता है, या ऑल ऑफ दिस से होता है। इस वर्ड को ध्यान दीजिएगा कि सीड का डिस्पर्शन जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ वाटर के थ्रू होता है। सीड का डिस्पर्शन जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लोजन ऑफ फ्रूट की वजह से होता है, मतलब फ्रूट का फट जाना, अंदर से सीड निकल जाना, या फिर विंड के, सिर्फ ओनली विंड के, या फिर ऑल ऑफ दिस। बताइए sir, D D D D D, बताइए, ऑल ऑफ दीज। अच्छा एक बात बताओ, इसका एग्जांपल दोगे? इसका एग्जांपल दोगे?
बताइए। इसका एग्जाम्पल है पी, मटर। मटर जो खाते हैं ना, मटर मटर, ये मटर, ये मटर क्या होता है, ये मटर अंदर में वो जो वो सीड है और ये एक्सप्लोजन हो जाता है, एक्सप्लोजन, ठीक है। अच्छा ये देखो कहाँ टिक लगाए हैं हम, टिक यहाँ लगाना था ऑल ऑफ these में, हम बस आपको एक्सप्लोजन का बता रहे थे। पी वाला, पी जो होता है वो एक्सप्लोजन ऑफ, अ, फ्रूट के वजह से सीड का डिस्पर्शन होता है। हाँ पी प्लांट बहुत अच्छे, कौन है भैया, नाम क्या है, मारूफ खान। आइए next question, which of these supplies, supplies food to the developing embryo, मतलब डेवलपिंग एम्ब्रियो को फूड सप्लाई कौन करता है until the plumule, uh, plumule develop green leaves, मतलब प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले एम्ब्रियो को फूड सप्लाई कौन करता है? प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले फू-, अ, जो हमारा ये है इसको कौन फूड सप्लाई करता है एम्ब्रियो को, बताइए, बताइए जरा। हाँ सबका नाम लेते रहे, क्वेश्चन नहीं करवाएँ, सबका नाम लेते रह जाते हैं, क्वेश्चन नहीं करवाते हैं। जसीमुद्दीन क्या बोल रहे हैं आंसर, क्या बोल रहे हैं आप? बी, वी कहां से होगा यार, वी तो है ही नहीं ऑप्शन में। रेडिकल, कॉटलेडन, माइक्रोपाइल या टेस्टा, बताइए। अच्छा आपको पता है कि ये, ये, ये देखना अभी क्या बनाएंगे हम। देखिए ये हमारा सीड बहुत खतरनाक सा है, समझिएगा, ये होता है सीड। और इसमें एक और खतरनाक चीज बनाने वाले हैं, देख के डर जाइएगा, सीड कोट, सीड कोट, ठीक है। ये जो है ओपनिंग, इसको बोलते हैं माइक्रोपाइल, ठीक है। ए, ए कौन बोल रहा है? 27 का डी। अरे सवाल समझ में आया क्या हो रहा है? बोल रहा है कि प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले एम्ब्रियो को कौन देता है फूड सप्लाई। ये देखो, अब इसको अगर ओपन कर दें सीड को, सीड को अगर ओपन कर दें तो कुछ ऐसा बनता है, हम्म, कुछ ऐसा बनता है ओपन करने के बाद, ये ग्रीन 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 ग्रीन, हाँ बताइए जरा। ये होता है हमारा कॉटिलेडन्स, ये भी हमारा कॉटिलेडन्स है, ठीक है। और बताओ, अच्छा टेस्टा पता है किसको क्या होता है? कोई बताएगा टेस्टा क्या होता है? आंसर तो बता दे, देखो आंसर हम बता देंगे, लेकिन यहां पर आपका रिवीजन भी तो करना है, ऑप्शन जो दिया हुआ उसको समझाना भी तो है। माइक्रोपाइल तो समझ में आ गया क्या होता है माइक्रोपाइल, ये ओपनिंग जहां से वाटर इंटर होता है, जहां से वाटर इंटर होता है वो होता है माइक्रोपाइल। कॉटिलेडन आपको बता दिए, सीड का ये दोनों हिस्सा कॉटिलेडन है। अब रेडिकल और टेस्टा बताना है, तो रेडिकल बताएंगे पहले, टेस्टा बताइए, टेस्टा क्या होता है?
टेस्टा क्या होता है? सीड के, सीड के अपर जो सीड कोट का लेयर होता है, टेगमेन और टेस्टा, ठीक है, क्या होता है? टेगमेन और टेस्टा। जो टेस्टा होता है वो बाहर वाला होता है, ये टेस्टा होता है बाहर वाला, सीड कोट के बाहर वाला टेस्टा, और अंदर वाला होता है टेगमेन, ठीक है। सब रिवाइज करते जाना है आपको। सर क्या होता है बता तो रहे, सीड कोट के बाहर वाला होता है टेस्टा और अंदर वाला होता है टेगमेन, ठीक है। और अच्छा अब बताओ रेडिकल, रेडिकल होता है नीचे वाला, ठीक है, और ये होता है प्लूम्यूल ऊपर वाला। तो प्लूम्यूल जो होता है वो शूट बनाता है और रेडिकल जो है वो रूट बनाता है। तो प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले, डेवलपमेंट से पहले एम्ब्रियो को कौन फूड सप्लाई देता है? तो answer is the cotyledon. Cotyledon जो है वो फूड सप्लाई देता है किसको, किसको, किसको? सीड को। कब तक? प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले, ठीक है। सर कितना क्लास का है? अरे कितना क्लास का है? सिक्स क्लास का है। कितना क्लास का है? चालीस क्लास का है। Sir radical means root, radical means root नहीं, सीड का जो रेडिकल पार्ट होता है ये रूट का फॉर्मेशन करता है, और जो प्लूम्यूल पार्ट है वो शूट का फॉर्मेशन करता है। पता है ना रूट और शूट, तो समझ में आ गया। कॉटिलेडन, कॉटिलेडन्स जो है, कॉटिलेडन जो है ये फूड सप्लाई करेगा, ये फूड सप्लाई करेगा किसको? सीड को, एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को, सॉरी एम्ब्रियो को फूड सप्लाई करेगा प्लूम्यूल के डेवलपमेंट से पहले। समझ में आ गया? आगे बढ़े, ऐसे कर दो तो, ऐसे ऐसे कर दो तो, तब आगे बढ़ेंगे। चलो नेक्स्ट हुआ क्वेश्चन वहां। The following statement describe the stages of development of particular plant. ये आपको डेवलप, ये जो स्टेजेस दिया हुआ है इसका नाम दिया हुआ है पी क्यू आर, ठीक है। फिर इसको आपको सरियाना है, अरेंज करना है आपको, ठीक है। पहला है पी का the seed germination, seed germination हो गया, फ्रूट डेवलपमेंट हो गया, प्लांट जो है वो फ्लावर को होल्ड कर लिया, बियर का मतलब होता है होल्ड करना, प्लांट फ्लावर को होल्ड कर लिया, और the seedling become adult plant. और सीडलिंग का मतलब होता है यंग सीड, मतलब यंग सीड जो है, सीडलिंग का मतलब होता है यंग प्लांट, ठीक है, young plant, Y O U N G, young plant, ठीक है, यंग प्लांट। दिख रहा है आप लोग को? हाँ, लाल कर लेते हैं इसको, लाली। तो क्या बोल रहे हैं, सीड जर्मिनेट हो गया, फ्रूट डेवलप हो गया, प्लांट जो है वो फ्लावर को होल्ड कर लिया, और जो यंग प्लांट है वो यंग, अ, एडल्ट प्लांट बन गया। तो इसको आप अरेंज करिए, तो पहले क्या होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा। ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन देख लीजिए, पी आर एस क्यू, ये पी आर एस क्यू यहां पर लिखा हुआ है, देख लीजिए। पहले कौन होगा, पहले कौन होगा, पहले कौन होगा, पहले कौन होगा, बताइए, बताइए जरा, बताइए जरा इसका।
थर्टी का डी, अच्छा थर्टी, अबे थ्री है, math का भी तैयारी करना पड़ेगा आप लोग को। बी, नावेद अख्तर बी बोल रहे हैं, जॉनी टोनी बी बोल रहे हैं, ठीक है। और बताइए, देखिए सीड जर्मिनेट, सबसे पहले सीड जर्मिनेट करेगा, ठीक है, उसके बाद जो यंग प्लांट है, जो सीडलिंग है, जो सीडलिंग है वो एडल्ट प्लांट बनेगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद फ्लावर आएगा, तब फ्रूट आएगा। पहले सीड जर्मिनेट किया, फिर वो सीड जो है वो एडल्ट प्लांट बन गया, उसके बाद उसमें फ्लावर आया, फिर फ्रूट आया, फिर फ्रूट आया, तो क्या हो जाएगा, P S R Q, P S R Q, देखिए P S R Q, P S R Q, यानी कि पहले सीड जर्मिनेट करेगा, फिर वो सीडलिंग, जो सीडलिंग है, यंग प्लांट है, वो एडल्ट बनेगा, फिर उसमें फ्लावर आएगा और वो फिर फ्लावर जो है वो फ्रूट बनाएगा। तो ये आपका चार स्टेप था, समझ में आया? सर math ये वाला क्लास नहीं आएगा सर, आएगा आएगा आएगा, अरे सब आएगा, टेंशन नहीं लेना है, आएगा सब आएगा। कल, कल जो नाइन्थ क्लास का मोस्ट एक्सपेक्टेड है, बिल्कुल ही रिवीजन सेशन ही समझो एक तरह का science का क्वेश्चन से आपको रिवाइज कराएँगे, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। समझ में आ गया आप लोग को? समझ में आ गया? बहुत आसान था ये। पहले सीड जर्मिनेट करेगा, फिर वो सीडलिंग जो है वो यंग प्लांट एडल्ट प्लांट बनेगा, उसके बाद उसमें फ्लावर आएगा और फ्लावर फिर फ्रूट बनाएगा। ये जो चार स्टेप है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। The seed of dash fruit, खाली फ्रूट, ठीक है, the seed of dash fruit are dry, मतलब एक फ्रूट का आपको नाम बताना है जिसका सीड ड्राई होता है और वो एक्सप्लोजन से डिस्पर्स होता है, मतलब सीड यहां से वहां कैसे जाता है, एक्सप्लोजन से, ठीक है। व्हेन वी टच, जब उसको हम लोग टच करेंगे, मतलब आपको एक ऐसे फ्रूट का नाम बताना है जिसके सीड को टच करने से वो एक्सप्लोड कर जाता है, ठीक है। ड्रम स्टिक, ये क्या है, साइकामोर, कॉटन या पॉपी, बताइए बताइए बताइए, इसका बताना है आपको। देखो ड्रम स्टिक सबको पता है, लेकिन इसका नाम जानता नहीं है सब। ये सब, सब ये सब्जी है, ड्रम स्टिक जो है सब्जी है, सब्जी। अच्छा तुम पहले बताओ, फिर बताएंगे हम, पहले तुम लोग बताओ। सर थर्टी टू नहीं आ रहा है, क्या थर्टी टू नहीं आ रहा है? क्वेश्चन नंबर डाल के क्वेश्चन नंबर फोर का बताना आपको। देखिए ये होता है सहजन। अब ये सहजन क्या होता है? सहजन का सब्जी देखे हो, लंबा लंबा होता है, ग्रीन ग्रीन कलर का, फिर उसको काट काट के काट के ग्रेवी के साथ आलू के साथ डाल के खाते हैं, उसको खूब खाते हो तुम लोग, ठंडा में खा पी के सो जाते हो, पढ़ते लिखते नहीं हो, ठीक है। तो ये सहजन है, ठीक है। तो सहजन जो है मतलब उसका जो सीड होता है, क्या उसको छूते के साथ वो एक्सप्लोड कर जाता है? अब देखो साइकामोर, अब ये साइकामोर क्या है? कॉटन का मतलब तो पता है आपको, कपास। पॉपी का भी मतलब पता है आपको, पॉपी प्लांट, ओपियम, ठीक है, अफीम जिसको बोलते हैं। साइकामोर क्या है ये बताइए हमको।
फोर का सी, फोर का सी। देखिए ये गुलार का पौधा होता है, गुलार, मुलार नहीं गुलार, ठीक है। ये आप बताइए कि क्या है, कौन सा सवाल है ये, मतलब इसका जवाब क्या है बताइए जरा। देखिए पॉपी एक ऐसा प्लांट है, पॉपी एक ऐसा फ्रूट है जिसका जो सीड जो होता है वो ड्राई होता है। आप याद रखिए पॉपी एक ऐसा सीड होता है जिसका सीड जो होता है वो ड्राई होता है और वो सीड जो है वो डिस्पर्स होता है एक्सप्लोजन से, यानी कि पॉपी, जैसे मान के चलो पॉपी फ्रूट है, वो जब उसको टच करेंगे तो वो फट जाएगा और उसके से सीड निकलेगा। तो ये कौन सा हो गया, एक्सप्लोजन वाला मैकेनिज्म हो गया, ठीक है। सीड डिस्पर्स बाय एक्सप्लोजन, यानी कि फ्रूट है, पॉपी फ्रूट है और वो फटेगा और उससे सीड निकल जाएगा और उसका सीड ड्राई होता है। तो ये तीन चार बात आपको याद रखना है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Dandelion plant, in dandelion plant seed are disperse by, बताइए डैंडेलियन प्लांट का जो सीड होता है वो कैसे डिस्पर्स होता है, बताइए। जो डैंडेलियन प्लांट होता है उसका सीड कैसे डिस्पर्स होता है, बताइए। In dandelion plant seed are disperse by animal से, वाटर से, विंड से या एक्सप्लोजन ऑफ फ्रूट से, बताइए। क्वेश्चन नंबर पांच बताना है आपको। देखिए बहुत आसान है, डैंडेलियन का जो सीड होता है ना वो ऐसा होता है, आप लोग देखे होंगे व्हाइट कलर का, ऐसे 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 उड़ता रहता है उधर से उधर उधर, कभी कभी आके उसको पकड़ के हम लोग फेंक देते हैं कभी कभी, ठीक है। ये बहुत ही लाइट वेट होता है, लाइट वेट। तो लाइट वेट यानी कि हल्का हल्का और हल्का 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 उड़ जाएगा, ठीक है। तो डैंडेलियन सीड जो होता है वो विंड से डिस्पर्स होता है। सी, बहुत सही, फोर का सी, वेरी गुड। चलिए next question, read the statement given below and choose the correct answer. आपको ये दोनों स्टेटमेंट पढ़ना है, तो आइए पहले पढ़ते हैं इन दोनों स्टेटमेंट को। All the flowering plants produce fruit and seed, सही बात है, सही बात है, अभी हम नहीं बताएंगे सही बात है गलत बात। पहले देखो जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो फ्रूट एंड सीड्स को प्रोड्यूस करते हैं, इस चीज पे फोकस करिएगा। सारे फ्लावरिंग प्लांट जो हैं वो फ्रूट्स एंड सीड्स को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, फ्रूट और सीड्स प्रोड्यूस करते हैं। दूसरा, कुछ प्लांट जो होते हैं वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। दो बात बता रहे हैं आपको, सारे फ्लावरिंग प्लांट जो हैं वो सीड्स एंड फ्रूट को रिप्रोड्यूस कर रहे हैं। दूसरा बताएं कि कुछ प्लांट आपको जो है वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। तो अब बताइए इसमें से सही कौन है और गलत कौन है। तो ए बोल रहा है पी जो है वो करेक्ट है और आर इनकरेक्ट है, मतलब पहला वाला सही दूसरा वाला गलत। बी बोल रहा है पी गलत है और आर करेक्ट है, चलो ठीक है। सी बोल रहा है कि both P and R are correct, मतलब दोनों सही है, but R does not explain P, लेकिन आर जो है वो पी को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, मतलब आर जो है वो पी का एक्सप्लेनेशन नहीं है, ठीक है। और डी बोल रहा है बोथ पी आर इनकरेक्ट, और डी बोल रहा है दोनों गलत है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर होगा, कौन सही है कौन गलत है, आपको बताना है। चलिए क्वेश्चन नंबर देके प्लीज, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी, सी यानी कि बोथ पी आर करेक्ट, मतलब दोनों सही है, अब but R does not explain P. अच्छा देखिए, ये बात तो आपने सही बोला, ये बात तो आपने सही बोला कि ये एक्सप्लेनेशन नहीं है, चलो ठीक है, लेकिन दोनों करेक्ट नहीं है, दोनों करेक्ट नहीं है, सबका गलत हो गया, सबका गलत हो गया। अरे दोनों कैसे करेक्ट हो जाएगा? अब यहां पर हम दो चीज दिखेंगे ना तो आपका दिमाग का होश उड़ जाएगा। ये देखो हम क्या लिख रहे हैं, मैंगो और हिबिस्कस, ये दो जो फ्लावरिंग प्लांट है, ये जो है ये कैसे करता है बताओ तो जरा। अच्छा उतना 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 डीपली मत जाओ, उतना डीपली मत जाओ, बस हमको सीधा ये बताओ कि सारे जो है, सारे फ्लावरिंग प्लांट जो है ये यहाँ पे ये लिख के गलत कर दिया है। ये कुछ फ्लावरिंग प्लांट्स ऐसे हैं जो फ्रूट और सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते हैं। यहां पर अगर सम लिखा रहता ना, सम क्या लिखा रहता है यहां पर, यहां पर अगर सम लिखा रहता, सम, अबे सम लिखा रहता तो बोलते दोनों सही है, तब हम लोग इसको टिक मार देते दोनों सही है। लेकिन यहां क्या लिखा हुआ है, यहां ऑल लिखा हुआ है, तो ऑल फ्लावरिंग प्लांट जो है वो कभी भी फ्रूट एंड सीड्स नहीं देते हैं। कुछ ऐसे फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो देते ही नहीं है, तो ये वाला गलत हो गया, ये वाला, ये वाला गलत हो गया, पहला वाला। तो अब बोल रहे हैं ए पी इज करेक्ट। अब कैसे, अभी तो जब हम बोल रहे हैं पी इनकरेक्ट है तो ए कैसे हो जाएगा? सिक्स का बी हुमा खान ये सही बोल रही है, ये बोल रही हैं कि पी जो है वो इनकरेक्ट है और आर करेक्ट है, तो ये सही है। यहां पर अगर लिख देता ऑल, यहां पर अगर लिखता ऑल कि all plant reproduce by vegetative propagation, तो ये भी गलत हो जाता। लेकिन इसने लगाया दिमाग, इसने ऑल नहीं बोला, इसने बोला सम, यानी कि कुछ, लेकिन ये जो है ये बोल दिया ऑल, तो ये बोल दिया ऑल, तो इसीलिए गलत हो गया, क्योंकि कुछ जो होते हैं फ्लावरिंग प्लांट्स वो सीड और फ्रूट प्रोड्यूस नहीं करते हैं, और कुछ जो होते हैं वो वेजिटेटिव। यहां पर ऑल रहता तो ये भी गलत होता। तो इससे हमको ये समझ में आया कि पी इज इनकरेक्ट, यानी कि पहला वाला इनकरेक्ट है और आर जो है वो करेक्ट है। ठीक है, समझ में आया? अब सब बीबी कर रहा है, सब पलटू राम समय पहले ए कर रहा था, फिर सीसी किया, अब बीबी कर रहा है। ठीक है, समझ में आया? समझ में आया तो ऐसा कर दो। चलो नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, अगला सवाल, which part of the embryo grow first? Embryo के, एम्ब्रियो का कौन सा पार्ट जो है वो पहले ग्रो करता है? रेडिकल, प्लेम्यूल, लीव्स, कॉटलेडन। अब देखो इसको तो हम काट देंगे क्योंकि ये एम्ब्रियो का हिस्सा ही नहीं है, एम्ब्रियो का हिस्सा ही नहीं है, ठीक है, एम्ब्रियो का हिस्सा ही नहीं है तो इसको हम काट देंगे।
बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन का बताइए। बी, बी प्लूम्यूल, ओहो मेरे दोस्त मित्र, देखो यहां पर क्या बोल रहा है, यहां पर बोल रहा है रेडिकल यानी कि ये बनाएगा रूट, प्लूम्यूल यानी कि ये बनाएगा शूट। तो आपको एक बात बता देते हैं हम बहुत अच्छे तरीके से, तरीका बहुत अच्छा है बताने का, कि रूट जो है ये पहले बनता है, फर्स्ट सबसे पहले प्लांट में क्या बनता है, रूट बनता है, और उसके बाद बनता है सेकेंड नंबर शूट। तो रूट जब पहले बनता है तो रूट पहले बनने के लिए किस चीज को पहले ग्रो करना पड़ेगा, रेडिकल को ना। मार खाने वाला काम कर दिए, चटाक से मार दिए एकदम प्लेम्यूल। अभी भी बी आ रहा है आंसर, बताइए जरा, इसको सुधारिए पहले, पहले बताइए समझ आया कि नहीं। जब रूट पहले बनता है, आपको पता है कि रूट पहले बनता है, तो रूट को डेवलप रेडिकल करता है, तो रेडिकल ही पहले ग्रो करेगा ना। हाँ, अब डी बोल रहे हैं कॉटिलेडन, कॉटिलेडन पहले कैसे बनेगा कॉटिलेडन, या देखो क्या बोल रहा है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बहुत आसान सा था ये। हाँ अब ये हो रहा है सबका थम्स अप भी आ रहा है और ये भी बन रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये फिगर देखिए, दिख रहा है, मटर है। Which of the following method of seed dispersal taking place, मतलब इस फोटो में, इस फोटो में कौन सा सीड डिस्पर्सल दिखा रहा है, पानी से हो रहा है, एनिमल से हो रहा है, एयर से हो रहा है, या फिर एक्सप्लोजन से हो रहा है, बताइए। ए बी सी डी बताइए। ये जो फोटो दिखा रहा है, ये जो फिगर दिखा रहा है आपको, इसमें सीड का डिस्पर्शन कैसे हो रहा है, वाटर से, एनिमल से, एयर से या एक्सप्लोजन से? बहुत आसान है ये वाला, डी, डी यानी कि एक्सप्लोजन से। तो ये आपको अभी बताया थे कुछ देर पहले, ये एक्सप्लोजन से हो रहा है, ठीक है, ये एक्सप्लोजन से हो रहा है, फटके, एक्सप्लोजन मैकेनिज्म, फटके। नेक्स्ट, अब देखो एक बकरी है, अ गोट ईट अ टोमेटो, एक बकरी जो है वो टोमेटो खा लेती है, and seed pass out undamage, और इनके बॉडी से, एलिमेंट्री कनाल से, पूरे इनके पेट से जो सीड होता है वो बिल्कुल ही बिना डैमेज हुए हुए वो निकल जाता है। तो बताइए ये जो है ये किस तरह का डिस्पर्शन है, ये विंड डिस्पर्शन है, एनिमल डिस्पर्शन है, या वाटर डिस्पर्शन है, या मैकेन-, एक्सप्लोजन मैकेनिज्म डिस्पर्शन है, बताइए। बहुत आसान सा है, वेरी इजी। अरे सर नाम लेंगे उस दिन जिस दिन आपका सिलेक्शन होगा।
बताइए। अरे बहुत आसान है। ये ये कौन है, ये कौन है? ये विंड है या एयर है या वाटर है? ये क्या है, ये क्या है? ये है एनिमल। कितना हार्ड क्वेश्चन है। तो जब बकरी जो है वो हवा नहीं है, बकरी एनिमल है, तो ये कैसा डिस्पर्शन होगा? तो ये एनिमल वाला डिस्पर्शन होगा। कितना आसान सवाल है, वेरी इजी। अब देखो, अब डी बोल रहा है कोई, अब ये डी बोल रहा है बकरी फट जाता है। बताइए बकरी फट जाएगा, उससे सीड निकल जाएगा? रमजान में बकरी नहीं फटता है, सॉरी रमजान से पहले बकरी नहीं फटता है। वाह वेरी गुड। हम्म, बहुत कठिन सवाल था, इसका जवाब देते देते सबका बकरी फट गया है ना। चलो नेक्स्ट <laughs> आगे बताइए। Which part of the coconut enable it to float into water? मतलब यहां पर आपको कोकोनट का चार पार्ट के बारे में बताया गया है। पी आर एस क्यू, नाम नहीं बताएंगे अभी। इन ये कोकोनट है और इस कोकोनट का कौन सा ऐसा पार्ट है जिसकी वजह से प्लांट, अ, फ्लोट करता है, तैरता है पानी पे। कोकोनट का चार पार्ट है, पी आर एस क्यू। इस पी आर एस क्यू में से कौन से पार्ट के वजह से कोकोनट जो है वो पानी पे तैरता है? बताइए, बताइए जरा, बताइए बताइए। देखिए ये जो एस है ये तो वाटर है, नारियल तेल, नारियल पानी, ये देखो ये एस, ये एस अंदर वाला, ठीक है। और ये आर जो है ये इंडोस्पर्म है, इंडोस्पर्म, नाम पहली बार सुने होंगे या फिर आप लोग सुन रखे होंगे, ठीक है। और क्यू जो है ये हस्क है, हस्क, हस्क को हम लोग फाइबर भी बोलते हैं, फाइबर। और ये होता है हस्क, वो ब्राउन वाला, ब्राउन वाला, ठीक है। तो अब बताइए किसके वजह से पानी में तैरता है? आसान सवाल। तो भैया आसान है, क्यू के वजह से। और क्यू किस नंबर पे है? क्यू है हमारा बी नंबर पे। तो ये होगा हमारा आंसर हस्क, ठीक है। हस्क के वजह से, फाइबर के वजह से हमारा जो है पानी पे फ्लोट करता है। नेक्स्ट मोरिंगा, मोरिंगा। अब देखो ड्रम स्टिक आपको बताए ही थे हम, क्या बताए थे बताइए तो, क्या बताए थे? हाँ, सहजन की सब्जी, और उसी को बोलते हैं मोरिंगा सीड। ड्रम स्टिक के सीड को बोलते हैं मोरिंगा सीड। तो ये जो मोरिंगा सीड है ये हवा से डिस्पर्स होता है। चलो ठीक है भैया, ये तो समझ में आ गया, यहाँ पर दो बार समझ में आया कि मोरिंगा सीड जो है वो हवा से डिस्पर्स होता है। और लेकिन उसके में क्या होता है, उसके सीड में, उसके सीड में मोरिंगा सीड जो है, मोरिंगा सीड जो है, इसके सीड में आखिर क्या होता है जिसके वजह से वो विंड के वजह से डिस्पर्स होता है? बताइए बताइए, मोरिंगा सीड में आखिर क्या होता है, क्या होता है बताइए।
अब देखो ऑल ऑफ द अबव तो होगा नहीं, एक ही सीड में तीन चीज तो होगा नहीं। तो आपको पता है हवा में उड़ने के लिए, हवा में तैरने के लिए आपको चाहिए पंख, ठीक है, इसे तुम लोग उड़ने लगते हो, बिना पंख के भी तुम लोग उड़ने लगते हो कभी कभी। डी, डी कैसे हो जाएगा? अभी तो बोले, अभी तो बोले डी नहीं होगा, क्योंकि एक ही सीड में तीन टाइप कैसे हो सकता है, तीन टाइप कैसे हो सकता है एक ही सीड में? हाँ, unknown world but true fact, <clears throat> ये नहीं होगा मेरे दोस्त, ये नहीं होगा कभी, एक ही सीड में तीन चीज नहीं होगा। तो जैसे ये सीड है, आपको ये सीड दिखा रहे हैं हम, इसी सीड में क्या होता है, इसी सीड में हम लोगों का ऐसे करके विंग, विंग बन जाता है, विंग, विंग ऐसे पंख की तरह, और उसी वजह से उड़ने में आसानी होता है मोरिंगा सीड को। तो मोरिंगा सीड के पास होता है wing like structure, wing like structure, wing like structure, जिसके वजह से क्या होता है, जिसके वजह से क्या होता है, उड़ने में आसानी देता है। उड़ने में आसानी मतलब क्या, हा, मतलब हवा में एक तो लाइट वेट है, एक तो ये लाइट वेट है, और ऊपर से विंड का डिस्पर्शन है, तो इसका और सरफेस एरिया बढ़ गया तो उड़ने में आसानी हो गया, ठीक है। हाँ अब सही आ रहा है सबका ए, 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 नहीं तो डी पता नहीं कहाँ से आ रहा था। नेक्स्ट आओ, the seed is a best disperse by, ये देखो यही सीड देखो, ये मोरिंगा सीड ही बता रहे हैं, मोरिंगा सीड देख रहे हो, ये ऐसा, ये कैसे होगा? तो अभी आप बताइए, वाटर से होगा, बर्ड से होगा, इंसेक्ट से होगा या विंड से होगा? बताइए क्वेश्चन नंबर 12 बताइए। ये तो बहुत आसान है, अभी तो बताएँ, ये मोरिंगा ही सीड है, मोरिंगा सीड है। मोरिंगा सीड के पास क्या होता है, मोरिंगा सीड के पास विंग होता है, विंग, और विंग किस तरह से होगा डिस्पर्स, विंड से, ठीक है। नेक्स्ट, द सीड, अब बताना है किसका seed are disperse by bird, bird के थ्रू डिस्पर्स होता है, और which consume the fruit और फ्रूट होता है, बताइए कौन सा? Berry berry, coconut, cotton, lotus, बताओ, बताइए। कोकोनट, कॉटन, लोटस, कौन सा? क्वेश्चन नंबर डाल के आंसर कीजिए प्लीज, क्वेश्चन नंबर डाल के आंसर करिए, ऐसे समझ में नहीं आता है, क्वेश्चन नंबर डाल के आंसर करिए, बहुत आसान है। डी, कौन सा डी बोल रहे हो, कौन से क्वेश्चन नंबर का डी बोल रहे हो ये तो बता दो। ए 11 का, ये 13 है भैया, अभी 11 का आंसर दे रहे हो, ये पीछे तो नहीं है। 13 का ए एग्जैक्टली कौन है ये? नावेद अख्तर, दानियाल वाइटी, रेहान अंसारी, अननोन फैक्ट, मारूफ खान, फैसल, शहजाद आलम, सब बता रहे हैं, बहुत आसान है। बेरी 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 छोटा सा होता है, छोटा सा होता है, छोटा सा होता है, और ये चिड़िया अपने चोंच में दबा के लेके चल जाता है इसको, हो गया, ठीक है, बहुत आसान। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 बताइए कि the figure show the leaf in a plant. ये देखो ये लीफ है, ये लीफ है, ठीक है, और इस लीफ पर, इस लीफ पर एक नया ऐसा कुछ बड टाइप का उग रहा है, ठीक है। तो बताना है व्हाट प्रोड्यूस होने अबव, तो क्या प्रोड्यूस हो रहा है बताइए, क्या प्रोड्यूस हो रहा है, क्या प्रोड्यूस हो रहा है बताइए। डेसिकेशन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, अच्छा व्हाट प्रोसेस, ये इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, सवाल बोल रहा है इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डेसिकेशन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, डिफिकेशन या फिर न्यूट्रिशन, बताइए क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को, क्या बोलते हैं। देखिए न्यूट्रिशन तो होने से रहा, न्यूट्रिशन थोड़ी है, न्यूट्रिशन का मतलब क्या होता है, न्यूट्रिशन का मतलब होता है, अ, food and health and development, तो इसमें हेल्थ एंड डेवलपमेंट की बात कहां पे हो रही है, वही नहीं, न्यूट्रिशन नहीं होगा। अब देखो ये बड़ा खतरनाक वर्ड है, डेफिकेशन का मतलब होता है स्टूल पास। <laughs> स्टूल पास जानते हो, जैसे तुम लोग सुबह सुबह जाते हो, सुबह सुबह जाते हो ना तुम लोग धोने, वही वाला स्टूल पास, तो यही है डेफिकेशन। तो ये डेफिकेशन तो जैसा तो नहीं लग रहा है, ये, ये डेफिकेशन तो नहीं है, तो क्या है ये डिसिकेशन। डिसिकेशन क्या होता है बताओ, डिसिकेशन क्या होता है? डिसिकेशन में क्या होता है, lack of water, lack of water के वजह से जिस प्लांट का डेथ हो जाता है उस प्रोसेस को बोलते हैं डेसिकेशन। तो ये सब आपको याद रखना है, डेसिकेशन इज अ प्रोसेस जिसमें लैक ऑफ वाटर की वजह से प्लांट का डेथ हो जाता है, डेफिकेशन इज अ प्रोसेस जिसमें स्टूल पास होता है जो तुम लोग सुबह सुबह करते हो, और न्यूट्रिशन यानी कि हेल्थ एंड डेवलपमेंट। तो बचा क्या, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो ये हमारा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, ठीक है। 14 का बी, अरे बाप रे बाप गर्दा उड़ा दिए हैं सब। रेहान अंसारी बी, अब परवीन अख्तर ए बोल रहे हैं, ए बोल रही है, ए कैसे होगा, अभी तो बताया, ठीक है, समझ में आया, समझ में आया तो ऐसा कर दो। चलो नेक्स्ट 15, the box given below contain the characteristics of seed. ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स बताया गया है सीड्स का, कि सीड जो है वो हल्का होता है, वेट में लाइट इन वेट होता है, स्मॉल होता है, छोटा होता है और सूखा होता है। तो आपको ये बताना है कि ये जो किस, ये कोई सीड है ए मान के चलो, ये कोई सीड है जिसके बारे में ये सब बात लिखा हुआ है, तो आपको ये बताना है कि ये जो ए सीड है ये कैसे डिस्पर्स होगा, वाटर से, विंड से, एक्सप्लोजिव मैकेनिज्म से या एनिमल से। बताइए, हल्का है, छोटा है, सूखा है, तो ये कैसे डिस्पर्स होगा, वाटर से, विंड से, एक्सप्लोजिव मैकेनिज्म से या एनिमल से। बताइए क्वेश्चन नंबर 15 का, बताइए।
ए, ए से, वाटर से, अरे विंड से, विंड से, हल्का भी है, छोटा भी है, सूखा भी है, तो ये विंड से हो जाएगा ना। सूखा बोल दिया मतलब वाटर से नहीं होगा, सूखा बोल दिया मतलब वाटर से नहीं। और बोलो, स्मॉल बोल दिया यानी कि और आसान है उड़ने में, लाइट इन वेट बोल दिया मतलब और आसान उड़ने में, तो विंड से होगा। Next question, the sequence of life cycle of plant, ये आपका लाइफ साइकिल दिया हुआ है कॉमा कॉमा करके, बताइए सीक्वेंस, सीड, सीडलिंग, प्लांट या सैपलिंग। सैपलिंग, सीडलिंग, सीड या प्लांट, या सीडलिंग, सीड, प्लांट, सैपलिंग, या फिर सीड, सीडलिंग, सैपलिंग, प्लांट। तो देखो सीड का मतलब सीड होता है, प्लांट का मतलब प्लांट होता है। तो ये सीडलिंग और सैपलिंग क्या है, इसका मतलब आपको जानना है। ये अगर आपको पता चल गया, देखिए सीडलिंग का मतलब होता है, सीडलिंग का मतलब होता है यंग प्लांट, ठीक है। सीडलिंग का मतलब क्या होता है, यंग प्लांट। और सैपलिंग का मतलब क्या होता है, सैपलिंग का मतलब होता है, सैपलिंग का मतलब होता है एडल्ट, ठीक है, या फिर इसको यंग ट्री बोल सकते हैं। यंग ट्री क्या बोलो, एडल्ट बोल दो इसको। देखो और अच्छे समझने के लिए ये कर सकते हैं कि इसको बोल दो यंग सीड और इसको बोल दो यंग प्लांट। अब बताओ सीड, फिर यंग सीड, फिर यंग प्लांट, फिर प्लांट, यही तो है ना। अब देखो तो कहां है, बताओ तो क्वेश्चन नंबर कितना है ये, बी, बी कैसे आएगा 16 का, बताओ तो जरा। हम बी में लिख दिए तो बी हो जाएगा, पहले यंग प्लांट होगा, फिर यंग सीड होगा, फिर सीड, फिर प्लांट होगा, उल्टा पुल्टा कर रहे हो। देखो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले होगा सीड, पहले सीड आया, सीड के बाद क्या होगा, यंग सीड। तो यंग सीड क्या है, सीडलिंग, ठीक है। और यंग सीड के बाद यंग प्लांट, तब ना प्लांट आएगा, तो यंग प्लांट होता है सैपलिंग, और सैपलिंग के बाद होता है प्लांट। अब ये देखो किसके साथ है, तो ये है हमारा डी नंबर, तो ये होगा आंसर हमारा डी नंबर। हाँ कौन है, असद रेहान, डी बता रहे हैं, बाकी सब गलत गलत बता रहा है। ई ए बता रहा है, बड़ा बड़ा ये लिख रहा है, फिर भी गलत। ए कैसे हो जाएगा, सीडलिंग, प्लांट, फिर सैपलिंग, कुछ भी बताए ना आपको मतलब क्या होता है। सैपलिंग का मतलब यंग प्लांट और सीडलिंग का मतलब यंग सीड। तो पहले सीड, फिर यंग सीड, फिर यंग प्लांट, फिर प्लांट, ठीक है। 16 का डी है, चलिए सही है। रेहान अंसारी बिल्कुल सही, मु-, मुश्ताक आलम सही है, उज़मा गलत, सी नहीं होगा, डी होगा। परवीन अख्तर भी गलत बता रही हैं, डी होगा, नॉन वर्ल्ड। आइए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं हम लोग।
The figure given below shows four different fruit, ये चार डिफरेंट फ्रूट है, ठीक है, फ्रूट भी है सीड भी है। ये टोमेटो फ्रूट है, ये विंग सीड है, ये टफी हेरी कट हेरी वाला सीड है, और ये पी है। आपको बताना है which two fruit seed are dispersed by animal, इसमें से कौन दो जो है वो एनिमल से डिस्पर्स होगा, बताना है आपको। इसमें से दो फ्रूट या सीड कौन है जो एनिमल से डिस्पर्स होगा, बताना है आपको। बताइए क्वेश्चन नंबर 17 का। दिमाग लगाने वाला सवाल है, इसको लगाइए दिमाग। 17 का सी, अच्छा एक मिनट चैट देख लेते हैं सबका। देखिए एनिमल लिखा हुआ है ना, ठीक है, इसमें भी सीड है टोमेटो, ठीक है। अब ये एनिमल कभी-कभी टोमेटो खा लेगा, चलिए ठीक है, तो एनिमल से डिस्पर्स हो जाएगा क्योंकि इसका सीड डाइजेस्ट नहीं करेगा और उसका सीड जाकर कहीं और जाकर स्टूल पास कर देगा और वहां पर पेड़ उग जाएगा, ठीक है। विंग, ये तो हवे में है तो एनिमल हवा में उड़ के तो नहीं खाएगा उसको, तो ये तो नहीं होगा, गलत। अब है ये टफी, टफी मतलब क्या, हेयर वाला, हेयर कट वाला। अभी जैसे आपको जब हम लोग मोरिंगा वाला क्वेश्चन कर रहे थे, मोरिंगा सीड वाला, एक मिनट, मोरिंगा सीड वाला क्वेश्चन अगर आपको दिखाएं हम, तो यहां पर लिखा हुआ है हरी हेयरी टफ्ट, तो ये हेयरी टफ्ट जो है ये भी एक तरह का सीड वाला क्वेश्चन है, हेयरी टफ्ट वाला। तो इसका अगर फोटो देखना है आपको, इसका अगर फोटो देखना है आपको तो ये देखिए, ये है आपका हेयरी टफ्ट, हेयरी टफ्ट। और ये जो है ये एक टाइप का हमारा सीड है और ये एनिमल के साथ जाके चिपक जाता है। तो एनिमल के साथ जब चिपक गया तो एनिमल यहां से वहां भागा, तो इससे क्या हो गया, हमारा सीड डिस्पर्स हो गया। चलिए, तो ये हमारा हो सकता है, ठीक है। अब आया है एस, तो एस देख लीजिए, ये तो एक्सप्लोजिव है, ये तो एक्सप्लोजिव है, तो जब ये एक्सप्लोजिव है तो ये एनिमल, लेकिन हाँ इसको आप समटाइम्स, समटाइम्स जो है ये है, ये एनिमल से डिस्पर्स हो सकता है, समटाइम्स ये एनिमल से डिस्पर्स होता है, जैसे टमाटर खा सकता है तो मटर भी तो खा सकता है, तो ये समटाइम्स है। लेकिन अगर ओरिजिनल में देखें कौन डिस्पर्स कर रहा है, तो ओरिजिनल में आपका पी और आर कर रहा है। अब बताइए डाउट, सर ये फुल science का है या ऑल चैप्टर का? अरे ये अभी सिर्फ दो चैप्टर का है, ऐसे ऐसे रोजाना आएगा। सर ये कौन सी क्लास है? ये सिक्स क्लास है, ठीक है। सी, हाँ एग्जैक्टली सी। इसको समटाइम्स में रख सकते हैं मतलब समझने के लिए, लेकिन आंसर जो होगा वो हमारा पी और आर होगा, ठीक है। Wing seed, wing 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 वाला कभी नहीं होगा, ये हवा मुड़ जाता है भैया। मोरिंगो सीड है ना, 17 का बी। अब देखो गलत बी बता रहे हैं, बी कहां से होगा? क्यू और आर कैसे होगा? क्यू और क्यू और आर कैसे होगा? ये एनिमल उड़ के तो नहीं खा लेगा, एनिमल का डिस्पर्सन है। चलिए आइए अगले सवाल पे। 18, the seed given below germinates under the right condition. ये जो सीड है इसके बारे में बोल रहा है कि ये तो मस्त अपने अच्छे से कंडीशन में ये जर्मिनेट कर रहा है। तो which of the labelled parts would grow first? तो बताइए इसमें से कौन सा जो पार्ट है वो पहले ग्रो करेगा? तो ये सवाल कहीं ना कहीं आपसे पूछ चुके हैं हम, बस यहाँ पे फोटो दिखा के पूछ रहा है, ठीक है। तो ये है क्यू, ये है पी, ये है आर, ये है एस। तो बताइए पहले कौन ग्रो करेगा, P part, Q part, R part या एस पार्ट? बहुत आसान सवाल है, 18 नंबर, बताइए पहले कौन ग्रो करेगा, पहले कौन ग्रो करेगा? पहले नहीं, क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट पहले, या फिर इसको हम लोग ये भी बोल सकते हैं फास्ट, क्योंकि पहले या फास्ट एक ही बात है, पहले ग्रो करना या तेजी से ग्रो करना। तो आंसर क्या है ये? क्यू। क्यू में क्या है भैया? अच्छा क्यू बोल रहे हैं, और क्या है? एस, एस, अच्छा रेहान अंसारी एस बोल रहे हैं, नावेद अख्तर डी बोल रहे हैं, यानी कि एस बोल रहे हैं। तो एग्जैक्टली ये है हमारा रेडिकल पार्ट, और रेडिकल जो होता है ये रूट का फॉर्मेशन करता है, और रूट का फॉर्मेशन सबसे पहले होता है, सबसे फास्ट होता है, ठीक है। हाँ डी बिल्कुल सही। तो ये हो जाएगा हमारा एस पार्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी रूट का। ये कभी नहीं पहले होगा, ये शूट का फॉर्मेशन करता है, शूट पहले नहीं बनता है। चलिए अगले सवाल की तरफ। ऑब्जर्व द फिगर। अब देखो ये जिंजर है, अदरक है। अब बता रहे हैं, सवाल ये पूछा जा रहा है कि इट रिप्रोड्यूस फ्रॉम, ये जिंजर कैसे बना है, जिंजर का रिप्रोडक्शन कैसे हुआ है। तो द बड्स ऑन, देखो यहां पर आंसर समझ में आ गया होगा कि जिंजर का रिप्रोडक्शन बड से होता है, जिंजर का रिप्रोडक्शन बड से होता है, जिंजर का रिप्रोडक्शन बड से होता है। लेकिन अब सवाल ये है कि ये रूट के बड से होता है या स्टेम के बड से होता है या लीफ के बड से होता है। तो जिंजर का रिप्रोडक्शन तो बड से होता है, इतना पता है हम लोग को। बताइए जरा, क्वेश्चन नंबर 19 बताना है आपको। सर खाना खाना है तो अदरक खा लो।
19 का ए रूट, अच्छा ठीक है, बहुत कॉन्फिडेंस है। अरे भाई जिंजर का जो रिप्रोडक्शन होता है वो अंडर ग्राउंड स्टेम से होता है, तो अंडरग्राउंड स्टेम से होता है। और आपको बचपन से पता है कि जिंजर का रिप्रोडक्शन जो होता है वो बड से होता है, तो बड ऑन द स्टेम, ये तो काट दो, इसका तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि बड से होता है, तो ब-, the buds on the stem, इसको रट लो रट लो रट लो। जिंजर का रिप्रोडक्शन बड से होता है और वो भी अंडरग्राउंड स्टेम वाले बड से। अब यहाँ ए ठोके हुआ है सब, यहाँ ए रूट से, रूट में कहाँ देख लिए तुम लोग अदरक? अब वो, वो आलू था जो आप लोग जिसको अदरक समझ रहे हैं ना, वो आलू था। सर ये कौन सी क्लास है? ये संस्कृत की क्लास है और हम लोग उर्दू पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर 20। हाँ अब भी, भी आ रहा है खतरनाक। आंसर बदलने में तो एक नंबर हो तुम लोग, पहले ए, ए फिर बी बी बी, अब बोलेंगे बी गलत तो सी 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 सी। बताइए which part of the onion can grow into new plant, मतलब ये पी क्यू आर एस जो है ये प्लांट पार्ट है, ओनियन का पार्ट है, तो इसमें से कौन सा पार्ट है जो नया ओनियन बनाएगा, न्यू ओनियन बनाएगा? बताइए बताइए, बहुत आसान सवाल, very easy question. Question number 20, 19 का, अच्छा 19 हो गया, अब बताइए 20 का बताइए। 20 का क्वेश्चन आप लोग को लगता है नहीं, 20 का डी, अच्छा वेरी गुड। देखिए ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट आर पार्ट, इसको बोलते हैं बेजल प्लेट। क्या बोलते हैं? बेजल प्लेट, बेसल नीचे, बेजल प्लेट, ठीक है। और यही, और इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको हिंदी में बोलते हैं कंडेंस्ड स्टेम, यानी कि ये स्टेम है ओनियन का, लेकिन उसको कंडेंस कर दिया गया है, उसको छोटा कर दिया गया है, कंडेंस कर दिया गया है, दाब दिया गया है, तो इसी को बोलते हैं बेजल प्लेट। तो बेजल प्लेट और कंडेंस स्टेम जो होता है ओनियन का पार्ट, वही न्यू प्लांट का फॉर्मेशन करता है, न्यू ओनियन प्लांट का फॉर्मेशन करता है। आर, हाँ अब आ रहा है सब सही लाइन पे। कौन कौन है भैया? रेहान अंसारी सही जवाब दे रहे हैं, चलिए तो बता दिए आपको सी यानी कि आर यानी कि बेजल प्लेट यानी कि कंडेंस स्टेम, ठीक है, यही न्यू प्लांट का ग्रो करता है, न्यू प्लांट ग्रो करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 21वां, the fruit shown disperse by, ये जो फ्रूट है ये जेंथियम है। अब देखो इतना अंग्रेजी हमको नहीं आता है, जेंथियम है कि क्या है नहीं हमको नहीं पता, लेकिन हमको ये पता है कि ये जो सीड है ये हेयरी वाला है, ठीक है। अब ये हेयरी वाला है तो ये विंड से होगा कि वाटर से होगा कि एनिमल से होगा कि एक्सप्लोजन से होगा, हमको बताओ। दिमाग लगाने वाला खेल है, याद भी कर लेना। जेंथियम सीड जो होता है वो हेयरी सीड्स होता है। कैटलिस्ट batch का स्टूडेंट हूं मैं, तो ये कैटलिस्ट का क्लास नहीं, एम्बिशन का क्लास चल रहा है। बताइए क्वेश्चन नंबर 21 का सी, वेरी इजी, बहुत आसान, एनिमल आसान है। एनिमल में जाके ये जो होता है ये सब हुक है, ये क्या है, ये हुक्स है, और ये हुक्स जाके चिपक जाता है किसमें, एनिमल में, और वो एनिमल हो जाता है, ठीक है, एनिमल के साथ वो डिस्पर्स हो जाता है। Next question, the scattering of seeds over a wide area is called. अब बताइए स्कैटरिंग ऑफ सीड मतलब सीड का फैल जाना बड़े एरिया पर, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन, फर्टिलाइजेशन, डिस्पर्सल या फिर जर्मिनेशन, क्या होता है? क्वेश्चन 22 का बताइए आप, 22 का, ये बहुत आसान सा है, इसी को तो बोलते हैं डिस्पर्सल, आसान तो है, इतना क्या बताना, डिस्पर्सल है, स्कैटरिंग ऑफ सीड ही को तो बोलते हैं डिस्पर्सल। अब ये स्कैटरिंग ऑफ सीड को डिस्पर्सल बोलते हैं, और स्कैटरिंग ऑफ सीड कैसे होता है, विंड से, एनिमल से, वाटर से, ये सबसे क्या, एक्सप्लोजन से, स्कैटर फैल ही तो रहा है। स्कैटरिंग का मतलब क्या होता है, फैलना, फैल ही तो रहा है। सर ये सब तो मेरी बुक में नहीं है, कौन से बुक से है? देखो ये आपके प्लांट वाले प्लांट लाइफ के चैप्टर का क्वेश्चन है, इसको बना के लाया गया इस तरह से ताकि आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो। सीड डिस्पर्सल आपके बुक में नहीं है, एग्जाम में सीड डिस्पर्सल नहीं पूछेगा, पूछेगा। सर एडमिट कार्ड कब निकलेगा? निकलेगा भाई, निकलेगा, एग्जाम ले देना ही है। द सीड ऑफ गुआवा, ये बताओ seed of guava disperse by, seed of guava कैसे डिस्पर्स होता है? विंड से, एनिमल से, वाटर से या एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन मैकेनिज्म से? बताइए। खाली सीड डिस्पर्सल का क्वेश्चन है, बताइए। देखिए एक सीरीज बात बताते हैं आपको, गुआवा का जो सीड होता है ना वो डाइजेस्ट नहीं होता है, डाइजेस्ट नहीं होता है, तो अगर इसको एनिमल खा भी लेगा ना तो इसको डैमेज नहीं कर पाएगा, सीड जो है वो अनडैमेज रहेगा, अनडैमेज। तो जब सीड अनडैमेज रहेगा, उसको कुछ होगा ही नहीं, तो भैया आसान है, वो किससे डिस्पर्स होगा? एनिमल से। तो ये रट लो, रट लो क्या समझ लो कि गुआवा का सीड जो होता है वो बहुत हार्ड होता है, उसको ब्रेक डाउन नहीं कर पाता है ये आ, क्या बोलते हैं एनिमल्स, ठीक है, गुआवा के सीड्स को। आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट, ये डायग्राम है। What is the function of seed leaf? Seed leaf का क्या फंक्शन है बताइए। एक्स का, एक्स को ही बोला गया है, एक्स का क्या फंक्शन है? एक्स जो है it provide water, it provide food, it prepare food, it support stem. बताइए क्या करता है ये? क्या ये एक्स जो है, ये एक्स जो है, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन जो है ये क्या करता है? वाटर देता है, फूड देता है, या फूड को प्रिपेयर करता है, या फिर सपोर्ट देता है स्टेम को। बताइए क्या करता है? क्वेश्चन नंबर 24। देखिए ये कुछ और नहीं है, ये कुछ और नहीं है, ये कुछ और नहीं है, ये कॉटिलेडन है। और कॉटिलेडन आपको पता है क्या करता है। अब बताओ, अब बताओ। प्रोवाइड फूड, प्रिपेयर नहीं, प्रोवाइड फूड, प्रिपेयर नहीं, बनाता नहीं है, फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है, फोटो फोटोसिंथेसिस करता है प्रिपेयर, ये प्रोवाइड करता है, इसके पास न्यूट्रिशन है इतना कि ये दे सके, ठीक है। चलो आओ नेक्स्ट, पच्चीस, twenty five, which seed in the figure given below is not dispersed by wind? इन चारों पिक्चर में से कौन सा ऐसा सीड है जो कि विंड से डिस्पर्स नहीं होता है? तो ये डैंडिलियन है, ये भी विंड है, ये ये पी है एस वाला, और ये हेरी टफ वाला है, ठीक है। तो बताइए कौन वाला जो है कि वो विंड से डिस्पर्स नहीं होता है, बताइए 25 का। अरे बहुत आसान है, मटर, मटर को कभी हवा में उड़ते हुए देखे हो? अब मटर हवा में उड़ेगा तो आदमी सब्जी खरीदने जाएगा ही नहीं, छत पे चला जाएगा और वहां से ले लेगा, ठीक है। तो ये कभी नहीं होगा, एस जो है ये कभी नहीं होगा विंड से, आसान है। अब नेक्स्ट देखो, different type of fruits, different type of fruits have different adaptation for dispersal of seed. सही बात है, अलग अलग फ्रूट का जो सीड सीड डिस्पर्सल है वो अलग अलग तरीके से होता है। The diagram shown in the some fruit of the pod type, ठीक है। तो ये जो दो पॉड है बताना है आपको, इन दोनों का क्या मतलब कैसे डिस्पर्स होगा इन दोनों का, एक्सप्लोजन से, एनिमल से, वाटर से या विंड से, बताइए आप। देखिए पॉड जो होता है ना, पॉड, ये असल में पी के बारे में बोला गया, पी फैमिली को बोलते हैं पॉड, पी फैमिली को बोलते हैं पॉड। आपने लेग्यूमिनस का भी नाम सुना होगा, लेग्यूमिनस प्लांट का, वो भी पॉड फैमिली में ही आता है, ठीक है।
तो आपको पता है जब पी का हम नाम लिख लिए तो कैसे होगा, कैसे होगा? सही जवाब। यानी कि अगर पॉड बोल दिया, फोटो देख लो, अगर फोटो नहीं भी रहेगा तो आपको पॉड देखना है। पॉड मतलब P, P family, P family मतलब एक्सप्लोजन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, और ये भी देखना है, ये लेग्यूमिनस प्लांट है, लेग्यूम प्लांट। चलो नेक्स्ट देखो, which of the following is a rabi crop. Rabi crop कौन है बताइए तो, राबी क्रॉप कौन है? रबी क्रॉप, खरीफ क्रॉप, है ना, दो क्रॉप होता है ना, रगी, रबी, खरीफ। तो बताइए इसमें से कौन है? राइस, चावल, मिलेट। मिलेट का मतलब होता है जेबीआर। सर ये मिलेट का मतलब जेबीआर होता है, मतलब ज्वार, बाजरा, रागी। नाम सुने हो ना, ज्वार, बाजरा, रागी, और ये सब होते हैं स्मॉल ग्रेन्स, स्मॉल ग्रेन्स। तो मिलेट जो होता है इसको बोलते हैं छोटा अनाज। तो राइस, मिलेट, मेज, मेज यानी कि मक्का, <clears throat> मक्का और बीन्स। बताइए इन चारों में से रबी क्रॉप्स कौन है? तो रबी क्रॉप्स आपको पता है कि विंटर सीजन में होता है, विंटर सीजन में, यानी कि जिसको कम चाहिए बारिश, कम पानी चाहिए। तो बहुत आसान है भैया, बीन्स, बीन्स को कम पानी चाहिए, विंटर क्रॉप्स है ये, विंटर क्रॉप्स। हम्म, चलिए नेक्स्ट, अगला question, question number 28, from what do the plant given below reproduce. बताइए ये जो चार प्लांट का आपको नाम बताना है, बताएँगे, आपको बताना है कि ये रिप्रोड्यूस कैसे करता है। रोज, हिबिस्कस, बोगनविला, शुगर केन, ठीक है, ये चार प्लांट है, ये चारों प्लांट किस तरीके से रिप्रोडक्शन करता है? रूट बड से, स्टेम बड से, लीफ बड से या स्टेम कटिंग से? बताइए। बहुत आसान है, इसको देख के सब समझ में आ गया होगा सबको। रोज का स्टेम कटिंग करते हैं और रोज को जाकर उस स्टेम कटिंग को जाकर दूसरी जगह जाकर हम लोग सोन कर देते हैं, उसके बाद वो नया रोज प्लांट बन जाता है। तो स्टेम कटिंग आसान है, वेरी इजी। अच्छा देखो एक और नाम लिखा रहेगा, क्रॉन्टन्स। अब बोलो सर ये क्रॉन्टन्स क्या है? क्रोटन्स, सॉरी क्रोटन्स, क्रोटन्स। ये क्रोटन्स क्या है? ये क्रोटन्स क्या है? क्रोटन्स, क्रोटन्स प्लांट जो होता है, क्रोटन्स प्लांट जो होता है, ये अगर क्वेश्चन में दे देगा तो आपको ये समझना है क्रोटन प्लांट्स में कि जिसका मल्टी कलर लीफ हो या फिर मल्टी शेप लीफ हो, तो उसी को बोलते हैं क्रॉन्टन, क्रॉन्टन प्लांट। तो क्रॉन्टन प्लांट भी किस तरह से रिप्रोडक्शन करता है? स्टेम कटिंग से। तो याद कर लीजिए, rose, hibiscus, bougainvillea, sugar cane और क्रॉन्टन प्लांट्स, ये सब जो प्लांट है ये सब कैसे रिप्रोडक्शन करता है? स्टेम कटिंग से।
ठीक है, सफलता batch का स्टूडेंट हूँ, स्टूडेंट हूँ मैं, तो यहाँ आने की जरूरत थी? हैं, छठा क्लास का science पढ़ोगे? चलो next, match of the following plants column A column, uh, with their mode of reproduction in column 2। ठीक है, ये आपको करना है। पोटैटो, ओनियन, ब्रायोफैलम, रोज। अब ये ब्रायोफैलम क्या होता है, तो ये आपको जब हम लोगों ने वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बताया था, जब मैंने आपको वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बताया था, तो असल में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कौन सा लीफ करता है, कौन सा प्लांट करता है, तो ब्रायोफैलम। अब यहाँ पर आपको ये बताना है, यहाँ पर आपको ये बताना है कि इसके साथ इसको मैच करना है, तो करिए तो मैच 29 का। 29 का बी, अच्छा वेरी इजी, बिल्कुल सही जवाब, देख लिया मैंने एक बार। 29 का बी यानी कि पोटैटो का आई, सही बात है। न्यू पोटैटो, न्यू पोटैटो कैसे ग्रोन करता है, पोटैटो के आई से। ओनियन के बल्ब से, ठीक है। और ब्रायोफैलम लीव्स होता है, चलिए ठीक है अभी बता दिया। और रोज स्टेम कटिंग से, ये चार। अरे ब्रायोफैलम लीफ पे ही तो नया लीफ उगता है, जो बताए थे आपको हम वेजिटेटिव प्रोपगेशन, ठीक है। तो ये है हमारा बी नंबर, बहुत आसान है। Next, study the diagram below. अब ये स्टडी देखना है आपको, इस डायग्राम को देखना है। क्या है डायग्राम, छोटा सा सीड है, छोटा सा सीड है, ग्रो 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 ग्रो, ठीक है। तो which of these factor are required for the seed to germinate. इसमें से चार आपको फैक्टर दिया हुआ है, वाटर, एयर, न्यूट्रिएंट्स, वार्म, मतलब गर्मी, सनलाइट। तो इन चारों में से इसको रिप्रोडक्शन करने के लिए, सॉरी इसको ग्रो करने के लिए इन चारों में से क्या इसेंशियल है, क्या जरूरी है। तो only P R, only P R S यानी कि वाटर, न्यूट्रिएंट और warm, only P Q R यानी कि वाटर, एयर और nutrient, only P Q S यानी कि वाटर, एयर और वार्म, या फिर ओनली पी आर एस यानी कि वाटर, न्यूट्रिएंट और वार्म। बताइए क्या? <clears throat> Sir class 8 entrance exam for AMU के लिए लाइव कब आएगा? कल। <clears throat> कल आएगा। एम्बिशन batch का स्टूडेंट हूं मैं। अरे तो पढ़ो ना, आपके लिए ही तो है। बताइए क्वेश्चन नंबर 30 का बताना है आपको।
देखिए इसको तो काट दीजिए, सीधी बात, क्योंकि सीड में न्यूट्रिएंट हमेशा होता है कॉटिलेडन में, कॉटिलेडन्स में न्यूट्रिएंट होता है, तो इसकी तो जरूरत ही नहीं है। तो जहां जहां आर है उसको काट दो, आर काट दो, आर काट दो, आर काट दो। अब बताओ आंसर, अब बताओ आंसर। तो जाहिर है बात भैया एक ही बार में मेरा आंसर निकल गया। तो यही सब चाहिए सीड को। जिस, जिस, देखो जिसके पास जो चीज होता है वो उसको वो लेगा ही नहीं, तो इसके पास जब न्यूट्रिएंट है ही तो न्यूट्रिएंट लेगा क्यों? तो लो भैया आंसर निकल गया, यानी कि उसको वाटर चाहिए, एयर चाहिए, वार्म चाहिए सीड को। न्यूट्रिएंट तो उसके पास है ही है कॉटिलेडन में, कॉटिलेडन तो प्रोवाइड कर ही रहा है न्यूट्रिएंट। न्यूट्रिएंट मतलब फूड, और फूड सप्लाई तो कॉटिलेडन करता है, हम लोग शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं। सर ये दोनों चैप्टर एनसीईआरटी में नहीं है, अब क्या करना चाहिए? क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना चाहिए, एग्जाम में जाकर टिक मार के आ जाना चाहिए। चलो next, study the seed below, ठीक है, by which method are they most likely to be dispersed the farthest away from their parent plant. यानी कि बोल रहा है आप इसको देखिए और बताइए ये कैसे होगा। तो आप एक चीज नोटिस करिए, ये है आपका सीड और इस सीड में लगा हुआ है विंग, ये है आपका सीड और इस सीड में लगा हुआ है विंग, ये है आपका सीड और इस सीड में लगा हुआ है विंग। तो बताइए कि किससे होगा? तो जब लगा हुआ है विंग तो उड़ेगा विंड में, ठीक है। डिस्पर्स किससे होगा? विंड से, ठीक है, आसान था ये। अगला question, the part of different plant are shown below. बताइए, ये अच्छा क्वेश्चन है। देखो ये फर्न फ्राउंड है, ये असल में फर्न एक, फर्न एक, ये होता है, प्लांट होता है, फर्न प्लांट होता है। फर्न प्लांट के लीफ को बोलते हैं फर्न फ्रोंड, ठीक है। और उसके उस वो प्रोडक्शन, वो रिप्रोडक्शन करता है किससे? स्पोर से, स्पोर से, स्पोर, स्पोर, स्पोर का नाम सुना होगा, स्पोर, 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 ठीक है। लीफ, ये ब्रायोफिलम लीफ है, ये स्टेम कटिंग है, ये सकर है। देखो सकर क्या होता है, रूट के बगल में एक नया लीफ पैदा हो जाता है, उसको बोलते हैं सकर, ठीक है। और सीड से तो नया जर्मिनेट ही होता है। तो आपको कितना बता दिया, एक तरीका, दो तरीका, तीन तरीका, चार तरीका, पांच तरीका। ये पांच तरीका है रिप्रोडक्शन का। फर्न स्पोर करता है, सीड से निकलता है, स्टेम कटिंग से होता है, ब्रायोफिलम लीफ से होता है, सकर से होता है। तो कंप्लीट द सेंटेंस, तो आपको ये बताना है ऑल these plant part, ये सारे जो प्लांट पार्ट है ये क्या करेंगे, can grow into new plant, new plant में ग्रो करेंगे, ओनली ऑन स्टोर्ड फूड और फॉर ग्रोथ। ये लो-, ये जितने भी, जितने भी पार्ट्स हैं ये सब फूड को मतलब क्या करेंगे, स्टोर करेंगे। डू नॉट नीड एयर, इनको एयर नहीं चाहिए, वाटर नहीं चाहिए, सनलाइट नहीं चाहिए जर्मिनेट करने के लिए, ठीक है। Have to disperse before they can grow, मतलब ये डिस्पर्स हो जाएंगे ग्रो करने से पहले। तो बताइए इसमें से क्या चाहिए, कौन सा सही है, कौन सा सही है बताइए। बहुत अच्छा, अच्छा आसान सा क्वेश्चन है।
सर ये दोनों चैप्टर एनसीईआरटी में नहीं है, क्या करना चाहिए? अरे बता तो नहीं, इसको पढ़ना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन यहीं से आएगा, इसी कॉन्सेप्ट से आएगा, फोटो वाला क्वेश्चन नहीं आएगा। अब ये मत बोलना सर amu में फोटो वाला क्वेश्चन नहीं आता, अबे ये कॉन्सेप्ट है, आपको कॉन्सेप्ट के लिए बता रहे हैं हम ये। ए ए ए ए सही बात है। ये सब क्या करेगा, ये सब नए प्लांट में ग्रो हो जाएगा, आसान है ये वाला। अब नेक्स्ट, मोना, कोई मोना है? ठीक है, Mona and her friend spotted the seedling shown below growing on the sandy shore. ये सैंडी शोर में, ठीक है, सैंडी एरिया में ये जो है ये सीडलिंग ग्रो कर रहा है। तो which of the following is the method by which seed was disperse. तो बताना है आपको ये वाला जो सीड है ये किस मेथड से डिस्पर्स करेगा, बताइए। यहाँ पर एक ये चीज समझने वाला है आपको, बताइए ये सीड जो है ये किस मेथड से जो है वो, अ, डिस्पर्स करेगा, विंड, वाटर, एक्सप्लोजिव या फिर एनिमल। थर्टी थ्री का बताना है आपको, बताइए। जब ये सैंडी शोर लिखा हुआ है तो आपको समझना चाहिए कि ये प्लांट जो है ये कोकोनट का प्लांट है, और कोकोनट यानी कि भारी, और भारी जो है वो हवा से तो उड़ेगा नहीं, फट तो जाएगा नहीं, नहीं तो मैंने चीज निकल जाएगा, तो फिर उसके बाद एनिमल इसको खा नहीं पाएगा, तो कैसे होगा, वाटर से। और आपको बताए भी थे हम कि ये वाटर पे फ्लोट कर जाता है इसके हस्क के वजह से। तो आपको ये याद रखना है कि ये जो सीडलिंग है ये सैंडी शोर में लगा हुआ है, that means ये कोकोनट है, और कोकोनट जो है वो वाटर से डिस्पर्सल होता है, ठीक है। बी होगा, ये कैसे होगा, मारूफ खान भी बोल रहे हैं, बहुत सही। चलिए next, the table below shows the part of the germinating seed and their function. अच्छा, P Q R, P Q R कोई पार्ट ऑफ, uh, सीड का नाम लिखा हुआ है, जैसे पार्ट ऑफ सीड क्या होता है, रेडिकल, प्लूमाइल या फिर कॉटिलेडन, ये सब पार्ट ऑफ सीड है, सीड कोट, और उसका फंक्शन लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको बताना है कि वो क्या है, ठीक है, ए बी सी डी बताना है। तो पी में लिखा हुआ है सप्लाई फूड, तो फूड सप्लाई कौन करता है, फूड सप्लाई कौन करता है, कॉटिलेडन, ठीक है। फॉर्म द रूट, रूट कौन बनाता है, radicle. Form leaves and stem, shoot system कौन बनाता है, प्लम्यूल। तो आपको बता दिए कॉटिलेडन, रेडिकल, प्लम्यूल। तो आपको बताना है पी कौन है, तो पी है आपका कॉटिलेडन, ठीक है। क्यू कौन है, क्यू है आपका रेडिकल, यानी कि ये वाला, ठीक है, रेडिकल हो गया। आर कौन है आपका, प्लूम्यूल। तो option number C is correct answer. तो ये आपका कॉन्सेप्ट है, आपको हम ये कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, ये क्वेश्चन आएगा नहीं डिट्टो, एकदम ऐसा नहीं एकदम एकदम यहाँ जो है, जो यहाँ पर है ये छप जाएगा एकदम आपके जाके एग्जाम, एग्जाम में, ऐसा नहीं है। ये आपको कॉन्सेप्ट है, रिवाइज करा रहे हैं आपको।
चलिए नेक्स्ट रिवीजन चल रहा है आपका ये। स्टडी द फॉलोइंग टेबल, इस टेबल को पढ़िए, इस टेबल को पढ़िए, इस टेबल को पढ़िए। चलिए, part of the embryo that grows, part of the embryo that grow into stem. अच्छा, एम्ब्रियो यानी कि सीड से पहले वाला एम्ब्रियो का पार्ट जो स्टेम बनाता है। तो चलो भैया हम बता दिए ये क्या है, ये क्या है, ये प्लूम्यूल है, ठीक है। Small opening from water seed, micropyle है, माइक्रोपाइल, माइक्रोपाइल है, बताया था ना माइक्रोपाइल सीड का एक स्मॉल ओपनिंग है जिससे वाटर इंटर करता है। Part of the embryo that grow into root, अच्छा रेडिकल, जो भैया रूट बनाता है यानी कि radicle. Seed without skin, seed without skin यानी कि सीड उसमें स्किन नहीं है, अच्छा यानी कि सीड कोट नहीं है। अब इधर सुनो, अब बताओ कौन सा है। तो पहले हमको निकालना है प्लूम्यूल, ठीक है, तो यही वाला प्लूम्यूल है, चलो ठीक है। फिर क्या है मैक्रोपाइल, ठीक है, फिर रेडिकल, फिर देखो सीड विदाउट यानी कॉटिलेडन था ये, कॉटिलेडन, तो ये हो गया बी नंबर, आसान है। तो ये आपका क्वेश्चन हम देखो, ये आपका हम रिवीजन करा रहे हैं, रिवीजन, ये आपका रिवीजन चल रहा है। आपको हम ये बता दिए कि प्लूम्यूल जो है वो शूट बनाता है, माइक्रोपाइल वाटर इंटर कराता है सीड में, रेडिकल रूट बनाता है, कॉटिलेडन में स्किन सीड कोट नहीं होता है। तो कहने का मतलब ये आपका हम रिवीजन करा दिए, ये क्वेश्चन आएगा नहीं, इसी से आएगा क्वेश्चन। चलिए बी नंबर हो गया इसका। अब आगे देखिए 36, the given figure show the structure of seed, ठीक है, ये स्ट्रक्चर ऑफ सीड है। Identify the part of to the, आपको आइडेंटिफाई करना है कि पी क्या है, क्यू क्या है, आर क्या है। चलिए करते हैं। ऊपर वाला है ना, ऊपर वाला है, क्यू कॉटिलेडन है, आर रेडिकल है, पी बताइए क्या है। क्वेश्चन नंबर 36 बताइए आप लोग, बताइए जरा, बता तो दिए ही यार, इसमें बस L U M U L जोड़ दो, प्लूम्यूल बन जाएगा। तो ये प्लूम्यूल हो गया, ये आपका कॉटिलेडन हो गया, ये आपका रेडिकल हो गया, प्लूम्यूल हो गया, कॉटिलेडन हो गया, रेडिकल हो गया। तो ये तभी से बता ही रहे हैं आपको, तभी से बता रहे हैं ये वाला आसान है, कोई मसला नहीं है। ये बताइए, the diagram below show the C A B C, A B C देखिए, डेंडिलियन, विंग, विंग, ठीक है। अब बताइए which one of the following can group with the three seed. तो बताइए इसमें से इस वाले ग्रुप में किसको डाल सकते हैं, इस वाले डब्बा में किसको डाल सकते हैं, इसको, इसको, इसको या फिर इसको, किसको डाल सकते हैं बताइए। बहुत आसान है, इसको तो नहीं डाल पाएँगे, इसको, ये सब जो है ये सब विंड डिस्पर्सल, विंड से इसको डिस्पर्सल होगा, तो विंड से डिस्पर, ये तो एनिमल डिस्पर्सल है तो इसको तो काट दो। ये भैया भारी है, कोकोनट है, इसको पानी में बहाना है, ये वाटर है, ठीक है। ये भैया, ये देखो, ये नॉर्मल सीड है, नॉर्मल सीड है, ये देखो विंग, तो ये जब विंग है तो इसको उठा के यहाँ डाल दीजिए, आंसर हो गया हमारा डी, विंग।
ठीक है, 37 का लाइट वेट विंग्ड। चलो आगे, which of these grow from root, कौन रूट से निकलता है, रूट से फॉर्म में होता है? Potato, ginger, ginger, sweet potato या ओनियन, बताइए कौन? 38 का बताना है आपको। रूट से, मॉडिफाइड रूट। सर मैं मिशन का स्टूडेंट हूँ, सर मैं मिशन का स्टूडेंट हूँ, सर मैं मिशन का स्टूडेंट हूँ, एक ही बात 10 बार लिखते हो। देखिए जिंजर गलत बात, ओनियन गलत बात, अब इसमें कंफ्यूजन है, सर पोटैटो होगा कि सर स्वीट पोटैटो होगा? तो आपको बता देते हैं, स्वीट पोटैटो जो होता है ये होता है आपका मॉडिफाइड रूट, मतलब रूट को मॉडिफाई किया गया है, इसको हिंदी में बोलते हैं फिब्रस रूट, इंग्लिश में ही बोलते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है हमारा ओरिजिनल रूट का डेवलपमेंट, ठीक है। सी वसीम पाशा सी, रेहान अंसारी सी, सी है, आसान है, इसमें क्या दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलो अब बताओ, देखो अब मजा आएगा। ये इसमें कोई क्वेश्चन ही नहीं है, इसमें क्वेश्चन ही नहीं है, देखो इस वाले में क्वेश्चन ही नहीं है, इसमें देखो क्वेश्चन क्या है, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है, ये सब्जेक्टिव है, आपको सिखा रहे हैं हम। ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट एग्जाम में आएगा, समझो। The fruit and seeds below are grouped according to their way, ठीक है। How are the fruit and seed are grouped A C disperse. हमको आपको ये बत, आप हमको ये बताइए कि ये एक ग्रुप है, ये दूसरा ग्रुप है, ये तीसरा ग्रुप है, ये आपका चौथा ग्रुप है। आपको बताना है कि ये वाला एक नंबर और ये आपका 3 नंबर वाला डिस्पर्स कैसे होगा, यानी कि कॉटन यानी कि कपास और मोरिंगा, ये जो है ये डिस्पर्स कैसे होगा, आपको ये बताना है। फिर आपको बताना है, चलो हम सब पूछ देते हैं, कोकोनट और लोटस ये डिस्पर्स कैसे होगा, आपको ये बताना है। फिर आपको बताना है कैस्टर और बल्सम। अब देखो कैस्टर जो होता है वो ऑयल होता है, ऑयल सीड, कैस्टर ऑयल होता है, ये बताना है। फिर आपको बताना है गुआवा और टोमेटो ये कैसे होता है। तो बहुत आसान है इसको समझना, समझना क्या, बताना कि आखिर ये डिस्पर्स कैसे होता है। देखिए कॉटन हमको नहीं पता, कॉटन हमको नहीं पता है, लेकिन हमको मोरिंगा सीड्स पता है। मोरिंगा सीड्स में होता है विंग, और विंग मतलब कि विंड, तो ये चलो निकल गया। कोकोनट होता है वाटर से डिस्पर्स होगा, लोटस भी जो है वो वाटर से डिस्पर्स होगा, तो ये भी पता चल गया ये हमारा वाटर से होगा। कैस्टर ऑयल जो होता है और बल्सम जो होता है, ये बताइए कैस्टर ऑयल सीड, इसके बारे में कुछ खूबी बताइए हमको कैस्टर ऑयल के बारे में। देखिए कैस्टर ऑयल जो होता है ना, ये आपको ये रखना है कि इसको हम लोग तोड़ के तेल निकालते हैं। सर सूरजमुखी देखते हैं, फिर हम लोग सरसों का देखते हैं, तो उसको तोड़ते हैं तब उसे तेल निकलता है। तो तोड़े, तोड़ना मतलब क्या, एक्सप्लोजिव, यानी कि एक्सप्लोजिव डिस्पर्सल हो रहा है हमारा। और गुआवा आपको पता ही है एनिमल्स है, तो गुआवा खा लेता है बकरी और जाके फिर बकरी कर देता है और फिर वो वहां पर पेड़ उग जाता है, ठीक है। तो क्योंकि ये गुआवा सीड जो होता है ये डाइजेस्ट नहीं होता है, तो ये चार बात आपको याद रखना था। तो इसी में से क्वेश्चन आएगा, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा डिट्टो, लेकिन इसी में से आएगा, समझ गए। अब देखो next 40 number, Pooja did an experiment, she took two moringa fruits, ठीक है, दो ठो मोरिंगो फ्रूट्स ले ली, A and B, A and B of the same size, she cut off the wing. अब देखो ये दो मोरिंगो सीड है, लेकिन एक का मोरिंगो सीड जो वो कट कर दिया, कट कर दिया, तो कट करने के बाद फिर यहां पर दोनों को गिरा दिया। She drop both fruit from the same height, दोनों को सेम हाइट से गिरा दिया। Of the fan that was switch on, अब पंखा के सामने गिरा दिया, ठीक है। तो हमको बताइए, she recorded the time taken by each fruit, फिर उसने देखा कि गिरने में सबसे ज्यादा टाइम किसको लगता है, ए को या बी को, ठीक है। और how far, और देखते हैं कि पंखा से कितना दूर जाता है, ठीक है। What is the M, तो हमको बताइए ये करने का मकसद क्या था, ये क्या, ये सोचने वाला दिमाग है, ये सोचने वाला क्वेश्चन है कि क्यों ऐसा किया। पंखा चला दिया इधर, ऊपर से एक विंग सीट का विंग काट दिया और दोनों को गिरा दिया, फिर देखा कि कौन पहले गिरता है और कौन कितना दूर गिरता है। तो बताइए हमको, बताइए हमको क्वेश्चन नंबर 40 का। तो इसमें असल में देखना था, इसमें असल में देखना था कि जो ये वाला था ये सटाक से गिर गया, ये फर्स्ट, ये पहले गिर गया और ये बाद में गिरा, ये बाद में गिरा फर्स्ट और ये सेकंड हुआ, और ये वाला जो है ये दूर जाके गिरा और ये वाला जो है ये डायरेक्ट नीचे गिर गया, डायरेक्ट जो है नीचे गिर गया। तो यहां पर हम लोग विंड डिस्पर्स के बारे में बताएं कि ये विंड का डिस्पर्शन है, विंड का डिस्पर्शन, ठीक है। विंग होता है तो कितना दूर चला जाता है, तो ये, ये समझने वाला सवाल था, कॉन्सेप्ट वाला। अब देखिए ये बताइए तो, which part will grow into new plant, इनमें से कौन सा प्लांट जो है, कौन सा पार्ट जो है वो न्यू प्लांट में बनेगा, बताइए कौन सा पार्ट, ए बी सी कौन सा, <clears throat> बताइए 41 का। तो आपको पता होना चाहिए कि जो रेडिकल होता है, रेडिकल जो होता है और ए होता है हमारा प्लूम्यूल, ये दोनों जो होता है, ये इसका आंसर ये हो जाएगा, रेडिकल, रेडिकल और प्लूम्यूल, ये हो जाएगा इसका आंसर। अब where does the seedling get food from and green leaves from, अब बोल रहा है कि सीडलिंग को कहां से फूड मिलेगा और उसको ग्रीन, जब तक ग्रीन नहीं होता है तब तक, जब तक फोटोसिंथेसिस से पहले, ग्रीन लीव्स का मतलब होता है फोटोसिंथेसिस से पहले इसको फूड कहां से मिलेगा, तो इसको मिलेगा कॉटिलेडन से, कॉटिलेडन से। तो ये आपको कॉन्सेप्ट दे रहे हैं हम, ठीक है। तो रेडिकल यानी कि ए और सी यानी कि, सॉरी, सी यानी कि रेडिकल और ए यानी कि प्लम्यूल और कॉटिलेडन यानी कि बी, ठीक है। ये आपको समझना था।
अब देखिए, ये देखो, which of the following sentence can be linked with the word given below. इसको कि-, इन सबको किसके साथ जोड़ सकते हैं? Water, wind, explosive mechanism, animal. इसको किसके साथ जोड़ सकते हैं? They help animal reproduce, animal को रिप्रोड्यूस करता है ये सब, हेल्प करता है एनिमल को रिप्रोडक्शन करने में। दे फॉर्म स्पोर, ये सब स्पोर का फॉर्मेशन करता है। They encourage parent plant to look after their offspring, ये सब पेरेंट प्लांट को सपोर्ट करता है कि आप अपने न्यू ऑफस्प्रिंग को देखो। They disperse seed avoid competition, हाँ ये सीड के डिस्पर्सल में काम देता है। तो ये हो गया इसका आंसर। अब आगे देखो, which of the following dispersal agent involve in the C dispersal of seed, इसमें कौन एजेंट है बताइए तो, कौन एजेंट है? ये फट रहा है, ये ब्रस्ट कर रहा है, ये ब्रस्ट कर रहा है, तो ये आपको पता ही है एक्सप्लोसिव मैकेनिज्म, ये ब्रस्ट कर रहा है। अब देखिए, write of the following event in the order in which they happen when, अच्छा ये आपको बताना है ये पहले कौन होगा आखिर में कौन होगा, बताइए, बताइए तो पहले कौन होगा। The appearance of first root, सबसे पहले पहला रूट दिखा। सोइंग ऑफ द सीड, तो ये तो पहले होगा भैया सोइंग ऑफ सीड, सबसे पहले सीड को सो करेंगे, sown. The appearance of the first two leaves, ये तो बात की बात है। द वाटरिंग ऑफ सीड, पहले वाटरिंग को दे, देंगे, पहले पानी देंगे, सीड डालेंगे, फिर उसमें पानी डालेंगे, फिर उसके बाद हम लोग रूट को देखेंगे और उसके बाद हम लोग फिर पत्ता को देखेंगे। तो पहले हो जाएगा हमारा Q S, Q S P Q, Q S P Q, है ना, क्यू एस पी आर, क्या होगा आंसर तो बताओ तो 44 का, बताओ 44 का क्या होगा, होगा क्यू एस पी आर, यानी कि पहले Q S P R, Q S P R, यानी कि पहले सीड डालो, फिर सीड में पानी डालो, फिर रूट दिखेगा क्योंकि रूट फास्टर होता है, और उसके बाद फिर लीफ दिखेगा, ठीक है। और फिर हमारा हो गया थैंक यू वाला क्वेश्चन, है ना। तो समझ में आया, बताइए जरा हमको समझ में आया क्या था आज का सेशन? आज का जो सेशन था, आज का जो सेशन था वो आपका था, वो आपका था एनिमल लाइफ। क्या था? एनिमल लाइफ और प्लांट लाइफ, जो कि शादाब सर की है और ये हम किए। तो कहने का मतलब है इसका आपको हम फुल कॉन्सेप्ट दे दिए हैं। कॉन्सेप्ट, कौन, अबे यार कॉन्सेप्ट नहीं लिखने आ रहा है और दे दिए हम कॉन्सेप्ट, ठीक है। कॉन्सेप्ट मतलब फुल इंफॉर्मेशन आपको दे दिया है। इसी कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आएगा, इस तरह का फोटो वाला क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन इसी कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आएगा। देखो पूरा चैप्टर रिवाइज कर दिए अगर देखा जाए, हर एक चीज आपको समझ में आ गया। अब स्कोर आप लोग कमेंट करेंगे, सब लोग स्कोर कमेंट करेगा, जो भी वीडियो आज देख रहा है, कल देख रहा है, परसों देख रहा है, सब कमेंट में लिखेगा। ये कौन है भैया? 94 आउट ऑफ 95, वाह बहुत अच्छा। 90 आउट ऑफ 94 सही है, ये भी सही है। सर नेक्स्ट क्लास कितने बजे होगा? नेक्स्ट क्लास इन्फॉर्म हो जाएगा, वो लग जाएगा पहले ही आपका शेड्यूल, आप लोग देख लेना। 94 रिजवी, रिजवी वाईटी का 94 है, तो ठीक है, जाके खाना वाना खाओ, ठीक है, मिलते हैं तब नेक्स्ट सेशन में। आ, बहुत अच्छा रहा सेशन, और इसके बाद हम लोग इसी तरह फिर नेक्स्ट दो चैप्टर का रिवीजन करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट दो चैप्टर का रिवीजन करेंगे। ऐसे ही हमारे परवेज सर जो हैं वो हमारा रिवीजन करेंगे math का, और हम लोग science का करेंगे। फिर जो रहनुमा मैम है वो हमारा रिवीजन कराएंगी, अ, अपना, अ, उर्दू का MCQs, most most expected questions, फिर, अ, हिंदी का होगा। और ऐसे ही हम लोग 12 मार्च से पहले पूरा एक बार रिविजन सेशन कर लेंगे और हम लोग अच्छे तरीके से तैयार हो जाएंगे और एग्जाम देंगे, ठीक है, और सब कोई सिलेक्शन लेंगे जो हमारे इस प्लेटफॉर्म से पढ़े हैं, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक और तैयारी करिए अच्छे तरीके से, ठीक है। तो मिलते हैं भैया, थैंक यू सो मच।